यौन इच्छा मानवीय भावना का एक बड़ा हिस्सा है। यह एक उपकरण भी हो सकता है, जिसका उपयोग इतिहास में सबसे पहले शक्तिहीन महिलाओं द्वारा एक शक्ति खेल के रूप में किया गया था, जिसमें शारीरिक शक्ति की नहीं, बल्कि केवल मनोवैज्ञानिक शक्ति की आवश्यकता होती है। और यही तो प्रलोभन है। जैसा कि मैंने Robert greene ने इस बुक में लिखा है, हिंसा और क्रूरता का सामना करते हुए इन महिलाओं ने प्रलोभन को एक परिष्कृत कला, शक्ति और अनुनय का अंतिम रूप बना दिया। उन्होंने सबसे पहले दिमाग पर काम करना सीखा, कल्पनाओं को उत्तेजित करना, एक आदमी को और अधिक चाहने के लिए प्रेरित करना, आशा और निराशा के पैटर्न बनाना। लेकिन भले ही डिग्री और दायरे में बहुत कुछ बदल गया हो, प्रलोभन का सार स्थिर है। कभी भी ज़बरदस्ती या प्रत्यक्ष ना हो, इसके बजाय आनंद को चारे के रूप में उपयोग करें। लोगों की भावनाओं से खेलें, इच्छा और भ्रम को भड़काएँ, मनोवैज्ञानिक समर्पण को प्रेरित करें। नमस्कार, मैं अभिषेक स्वागत करता हूँ आपका इस ऑडियो में। आइए इस बुक को शुरू करते हैं। इससे पहले कि इस Audiobook में आप खो जाएं, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि हम ऐसी और बुक्स आपके लिए ला सकें। चैप्टर वन, आकर्षित करें। दुनिया में प्रलोभन का सबसे शक्तिशाली तरीका। आगे बढ़ने का रहस्य शुरुआत करना है। मार्क ट्वेन। उस जीवन की शुरुआत में आपका स्वागत है जो आपका इंतज़ार कर रही है। मेरे पास कुछ है जो मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। यह आपके रिश्तों को बेहतर बनाने, अधिक प्रेमियों को आकर्षित करने और आपसे मिलने वाली सभी लोगों के साथ आपके समग्र संचार को बेहतर बनाने का एक शक्तिशाली तरीका है। एक बार जब आप इसे सीख लेते हैं तो आपके पास उच्च क्षमता वाली महिलाओं को आकर्षित करने और किसी के भी साथ शक्ति, प्यार और दोस्ती हासिल करने का कौशल होगा।
मैं आपको उन लोगों से मिलवाऊंगा जिन्होंने आकर्षण और प्रलोभन की कला में महारत हासिल की है, ताकि आप उनकी कहानियां सुन और सीख सकें। मैं आपको साबित कर सकता हूं कि यह काम करता है, चाहे आप महिलाओं से ऑनलाइन मिल रहे हों, डेटिंग ऐप्स पर, बार में या कॉफ़ी शॉप में, लंदन से लॉस एंजलिस से हांगकांग तक, यह दुनिया में हर जगह काम करेगा। चाहे आप किसी भी प्रकार की महिला से मिलें। व्यवस्था प्राचीन है, यह सभ्यता के आरंभ से ही अस्तित्व में है। अच्छा हो या बुरा, इसने इतिहास की दिशा बदल दी है। यह पुरुषों और महिलाओं, समलैंगिक या सीधे लोगों के लिए काम करता है। यह राजनीति, व्यवसाय और रोमांस में काम करता है। इसने दुनिया बदल दी है और यह आपका जीवन भी बदल सकता है। तो यह क्या है और यह कौन सी शक्तिशाली प्रणाली है जो आपको प्यार, शक्ति और सम्मान दिला सकती है? यह आकर्षण और प्रलोभन की सावधानीपूर्वक, संरचित और व्यवहारिक रूप से कालातीत कला है। अधिक विशेष रूप से यह समझने और महारत हासिल करने की एक प्रणाली शक्ति कुछ भाग्यशाली लोगों के साथ पैदा होती है। मैंने भी यही सोचा था, सौभाग्य से हम दोनों गलत थे। आकर्षण और प्रलोभन एक ऐसा कौशल है जिसे बिल्कुल सीखा जा सकता है और इसे बिल्कुल सिखाया जा सकता है। मैं जानता हूँ क्योंकि मैंने दोनों किए हैं। मेरे पास कुछ महान शिक्षक हैं जिन्होंने मुझे यह सिखाया है और बदले में मैंने इसे अनगणित छात्रों को सिखाया है। यह एक ऐसी प्रणाली है जिसका उपयोग कॉलेज के नए छात्रों, सूची के मशहूर हस्तियों और उनके बीच के सभी लोगों द्वारा किया जाता है। मैंने उन्हें सब सिखाया है और उन्हें व्यक्तिगत रूप से इसका उपयोग करते देखा है। और यदि आप ध्यान देंगे और पढ़ते रहेंगे तो मैं आपसे वादा करता हूँ कि आप जो सीखेंगे वह आपके जीवन भर को बेहतर बना सकता है। तो चलिए आपके बारे में बात करते हैं। यदि आप इसे पढ़ रहे हैं या सुन रहे हैं तो संभवतः अतीत में आपका कम से कम एक प्रेमी या प्रेमिका या पत्नी रही होगी।
या हो सकता है कि आप कुंवारे हो और आप उन अनुभवों की लालसा रखते हो जो बाकी सभी को मिलते हैं। किसी भी मामले में आप शायद अपने रोमांटिक जीवन से और अधिक चाहते हैं, चाहे वह कुछ जंगली रातें बिताना हो, किसी विशेष व्यक्ति को ढूंढना हो, या बस किसी के पास जाने और उसके साथ अच्छी बातचीत करने की क्षमता में महारत हासिल करना हो। अच्छी खबर यह है कि आप आकर्षण और प्रलोभन का एक नया मॉडल सीखने वाले हैं, कुछ ऐसा जो आपको पहले किसी ने नहीं सिखाया हो। संक्षेप में, यह एक चार चरणों वाली प्रणाली है जो अजनबी से आत्मीय साथी से बदलने की एक बहुत ही रैखिक प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित करती है। इस अध्याय में आप सीखने जा रहे हैं कि चार चरण क्या है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, मैं इस बारे में और अधिक गहराई में जाऊंगा कि किसे पहचानना चाहिए, आप सिस्टम में कहाँ हैं और क्या करना है। अब यह सिर्फ एक किताब से कहीं अधिक है और यह एक इंटरैक्टिव अनुभव होने वाला है। मैं यह सुनिश्चित करना चाहता हूँ कि आप सभी युक्तियों और युक्ताओं को और अवधारणाओं को पूरी तरीके से हम समझें। यही कारण है कि मैंने वीडियो भी तैयार किए हैं जो आपको दिखाते हैं कि आप यह कैसे कर सकते हैं। साथ ही चीट शीट भी तैयार की है जो महत्वपूर्ण जानकारी और सबसे अत्यधिक सामग्री को सारांश देगी। यह सभी निःशुल्क प्रशिक्षण सामग्री इस पुस्तक के साथ आती है। आपको इसे प्रत्येक अध्याय के अंत में एक्सेस करने के निर्देश मिलेंगे। मैंने यह सुनिश्चित कर लिया है जो मॉडल मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ उसे सीखने के लिए आपको उन सभी उपकरणों तक पहुंच प्राप्त होगी जिनकी आपको आवश्यकता होगी। लिंक आपको वीडियो, ऑडियो और टेक्स्ट में जोड़ देंगे जो प्रलोभन सीखने के लिए युक्तियों और रणनीतियों से भरे हुए हैं। यह सब जब बहुत अच्छा लग सकता है, लेकिन यह काफ़ी है। मुझे आकर्षण और प्रलोभन सिखाना पसंद है। मुझे अपने विद्यार्थियों के चेहरे को देखना अच्छा लगता है जब उनके सिर में बिजली का बल्ब जलता है, क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसा देखा है जो वे अपने पूरे जीवन में गलत करते रहे हैं और अब इसे हमेशा के लिए ठीक करने जा रहे हैं, या फिर उन्हें अचानक समझ आ जाता है कि यह एक कला क्यों है और आखिरकार वे इसमें महारत हासिल कर सकते हैं।
मुझे ऐसे लोगों से कॉल और ईमेल प्राप्त करना अच्छा लगता है जो मुझे बताते हैं कि उन्होंने किसी ऐसे व्यक्ति के साथ कुछ पागलपन भरा साहसिक कार्य किया है, जिसे पहले उन्हें लगता था कि वह उनकी लीग से बाहर है। मुझे यह सुनना अच्छा लगता है कि इससे रिश्ते को मजबूत बनाने में कैसे मदद मिली या कार्यस्थल पर किसी समस्या का समाधान कैसे हुआ। मुझे अच्छा लगता है जब किसी स्टार को, किसी छात्र को प्यार हो जाता है और प्यार का बदला मिलता है। मुझे यह कला रूप बिल्कुल पसंद है। यह मेरे लिए बहुत मायने रखता है और इसलिए मैं आपके साथ साझा करने के लिए बहुत उत्साहित हूँ। तो यह किताब डेटिंग, फ्लर्टिंग और महिलाओं से मिलने के बारे में सिर्फ एक और किताब नहीं है। यह उन सवालों का जवाब देती है जो पुरुषों के मन में सभ्यता की शुरुआत से ही महिलाएँ क्या चाहती हैं। इसमें सरल और सिद्ध तकनीकें शामिल हैं जो आपको एक महिला के दिमाग को हैक करने और उसे उस शक्ति से आकर्षित करने की अनुमति देती हैं जो आपके पास हमेशा से थी लेकिन कभी महसूस नहीं हुई। चाहे आप किसी प्रेमिका की तलाश कर रहे हों या मित्र क्षेत्र से बाहर निकलना चाहते हों, चाहे आप अपने पूर्व साथी को वापस पाना चाहते हों या वन नाइट स्टैंड के पीछे के रहस्यों की खोज करना चाहते हों, यह स्मार्ट लोगों के लिए डेटिंग बुक विद स्पेल आकर्षण और प्रलोभन की कला में महारत हासिल करने के लिए एक मार्गदर्शिका है। पहली बार जब आप किसी महिला से नज़रें मिलाते हैं, उससे बातचीत शुरू करने तक, एक दूसरे को जानने तक, शयन कक्ष में रोमांचक रातें तक, आप जिस महिला से प्यार करते हैं उसके साथ विदेशी रोमांस, मैं आपको सभी रोमांटिक चीज़ें सिखाऊँगा और यह सब काम करती हैं। याद रखें, जब आकर्षण और प्रलोभन की बात आती है तो छोटे कदम और सरल परिवर्तन ही बड़े परिणाम देते हैं। आप सीखेंगे कि हीरोइक माइंड शेपिंग एक्सरसाइज से कैसे अजेय आत्मविश्वास हासिल किया जाता है, जो महिलाओं के साथ किसी भी चिंता को दूर करने में मदद करता है और आपके जीवन के अन्य हिस्सों में भी मदद करता है। मैं तुम्हें ये भी सिखाऊंगा कि कैसे आसानी से अपने विरोधी मोहक और अनाकर्षक गुणों को पहचानना और उल्टा किया जाए और उन्हें आकर्षण चुंबक में बदल दिया जाए।
इस चार चरणीय प्रणाली के साथ आप सीखेंगे कि अपना आकर्षक पहचान के माध्यम से आकर्षण पैदा करते हुए प्रामाणिक तरीके से महिलाओं से कैसे संपर्क करें और बात करें और एक व्यक्ति के रूप में आप कौन हैं इसे बदले बिना। मैं आपको दिखाऊंगा कि बिना नज़रअंदाज या अस्वीकार किए महिलाओं से संपर्क करने और उन्हें आकर्षित करने के लिए डेटिंग ऐप्स और वेबसाइटों का उपयोग कैसे करें। आप यह भी सीखेंगे कि कमरे में सबसे दिलचस्प आदमी कैसे बने और जब आप उच्चतम क्षमता वाली महिलाओं के साथ भी बात कर रहे हों तो कहने के लिए चीज़ें कमी ना हो। बाद में आप किसी महिला के साथ उसके झड़ने की चिंता किए बिना डेट के लिए अपनी बुलेट प्रूफ तकनीकों में गहराई से उतरेंगे। आप किसी महिला को अपने पैरों से झुकने की पहली चुंबन तकनीक से लेकर उसे बेहोश करने और उसे अगले अतरंग स्तर तक ले जाने की चाहत तक सब कुछ सीखेंगे। फिर आप सीखेंगे कि लव रोड मैप को कैसे नेविगेट किया जाए। अब मैं थोड़ा बताऊं कि मैं यह सब कैसे जानता हूँ। मेरी अपनी यात्रा है और आपको मुझसे क्यों सीखना चाहिए। मैं एक स्वाभाविक अंतर्मुखी हूँ। हाई स्कूल में जब आप एक ऐसे लड़के के बारे में सोचते हैं जो लोगों के साथ अच्छा व्यवहार करता है तो मेरे बारे में सोचा नहीं होगा। मैं एक जाहिल बच्चा था। मेरे दोनों हाथों में कांटेदार कतारें थीं, लाल कंटैक्ट लेंस था और एक अलमारी जो पूरी तरीके से काली थी। मेरा सामाजिक दायरे में बस पांच लोग शामिल थे, जो सभी एक साथ डंग ऑन और ड्रैगन खेलते थे। हम में से हम में से एक ही की गर्लफ्रेंड थी, इसलिए हम उसे खिलाड़ी समझते थे। चीज़ों को और भी बदतर बनाने के लिए मैं बहुत पतला था और अस्थमा इतना ख़राब था कि कुछ रातों में मुझे अपने फेफड़ों में दवा पंप करने के लिए एक मशीन का उपयोग करना पड़ता था। जाहिर है, मैं महिलाओं पर हमला करने या शक्तिशाली संबंध बनाने की स्थिति में बिल्कुल नहीं था। कॉलेज के पहले वर्ष में मेरी मुलाकात एक लड़के से हुई जिसने मुझे बताया कि बहकाने वाला होने का क्या मतलब होता है।
और अगले कुछ वर्षों में मेरा जीवन बदल गया। मुझे एक प्रेमिका, मेरे पास रोमांचक रोमांटिक रोमांस थे। मेरे पास एक सामाजिक दायरा था जो बढ़ने लगा और और भी तेज़ी से बढ़ने लगा। मैंने अपने परिवर्तनों के बारे में लिखने में बहुत समय बिताया है। आखिरकार लेखन न्यूयॉर्क टाइम्स के सबसे ज़्यादा बिकने वाले लेखक नील स्ट्रॉस के हाथों में समाप्त हुआ। उन्होंने मुझे बुलाया और एकमात्र स्टाइल लाइफ अकादमी के पुरुषों और महिलाओं का खेल में महारत हासिल करने के लिए सिखाने के लिए काम पर रखा। मैं वहाँ दस साल से काम कर रहा हूँ। मैंने अनगिनत छात्रों को आकर्षण और प्रलोभन की कला सिखाने के लिए दुनिया भर की यात्रा की है। एक कला जो मुझे पसंद है, मेरी पसंदीदा सफलता की कहानियों में से 45 वर्षीय वकील की है, जो कई महीनों से एक महिला पर क्रश था। उन्होंने इस किताब में सिस्टम का अध्ययन किया और ही कुछ ही हफ्तों में उनके रिश्तों में वो लोग आ गए। दूसरा मामला 22 वर्षीय कॉलेज छात्र का है, जिसने एक भी यौन साथी के बिना कॉलेज की पढ़ाई लगभग पूरी कर ली थी। एक साल के भीतर उसका जीवन बदल गया। उसके कई आकस्मिक यौन साथी थे और यहाँ तक कि एक त्रिगुट भी था। एक छात्र ने केवल एक कहानी सुनाकर अपनी कंपनी को कई मिलियन डॉलर बनाने के लिए आइडेंटिटी स्टोरी टेलिंग अभ्यास का उपयोग किया। इसके बारे में सोचें, क्या आप उस तरह के व्यक्ति बनने में सक्षम हैं जिसे अजनबी जानना पसंद करेंगे? क्या आप वह रोमांटिक सफलता हासिल करने में सक्षम हैं जिसकी आप हमेशा से कामना करते रहे हैं? क्या आप अपने मिलने वाले लोगों के मन को प्रभावित करने की शक्ति का उपयोग करने में सक्षम हैं? निश्चित ही तुम हो। आपको केवल चार चरण जानने की ज़रूरत है जो मोहक प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करते हैं। लेकिन इससे पहले कि हम चार चरणों पर पहुंचे, मैं आपको उचित चेतावनी देना चाहूँगा। वर्षों के शिक्षण के साथ मैंने यह पाया है कि इस प्रणाली का अध्ययन करने वाले लोगों के असफल होने के तीन विनाशकारी कारण हैं। पहली गलती वह है जिसमें हम गिव अप कर देते हैं। वह ऐसा व्यक्ति है जो शुरू करने से पहले ही छोड़ देता है, जो यह निर्णय लेता है कि वह किसी भी तरीके से काम नहीं करेगा।
यहाँ सौदा है। इस प्रणाली और सामग्री को एक मौका दें। मैं वादा करता हूँ कि आप परिणाम देखेंगे। यदि यह काम नहीं करता तो ठीक है, मुझे Byron at the rate style life dot com पर ईमेल करें। B Y R O N at the rate style life dot com और मैं आपको इस पुस्तक की पूरी कीमत वापस लौटा दूँगा। बस पहले इसे आजमाना सुनिश्चित करें। दूसरी गलती है अपने लुक्स, पावर और फ्रेम धारणा को पकड़ कर बैठना। यह विचार कि लोगों के लिए आकर्षक और दिलचस्प बनने के लिए आपके पास अच्छा फेस, पैसे या किसी प्रकार की प्रसिद्धि या शक्ति होनी चाहिए, ये सच नहीं है। हाँ, कुछ हद तक यह बातें सच हो सकती हैं। इससे ज़रूर ही मदद मिलती है। यदि आपके पास ये लक्षण है तो मैं बाद में बताऊंगा कि इन्हें कैसे उपयोग किया जाए, लेकिन ये आवश्यक नहीं है। जब मैंने इसे सीखना शुरू किया था तो मेरे पास कार नहीं थी, मेरे पास नौकरी नहीं थी, मेरे पास बोलने के लिए सामाजिक दायरा या नेटवर्क नहीं था। यह सब सिस्टम का पालन करने के बारे में है, एक परीक्षणित, सिद्ध और सरल प्रणाली। यह सब सीखने के बारे में है कि क्या करना है और इससे भी महत्वपूर्ण बात, इसे कब करना है। इस पूरी प्रणाली के बारे में सबसे अच्छी बात यह है, एक बार जब आप परिणाम देखना शुरू कर देते हैं तो यह और भी आसान हो जाता है। तीसरी गलती है द सेल्फ डिफीटर. तुम्हें अपने रास्ते से हटना होगा। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आप हमेशा के लिए वहीं अटके रहेंगे जहां आप हैं। तुम्हें अपना जोर लगाना होगा। आगे बढ़ने, जोखिम लेने और बदलाव करने के लिए प्रेरणा ढूंढें। आत्म तोड़फोड़ करने वाले व्यवहार सामान्य और विनाशकारी हैं। आपका मन चाहता है कि आप कम से कम प्रतिरोध के रास्ते पर चलें, क्योंकि कुछ नया करने में बहुत ऊर्जा लगती है और आपका मन यथासंभव कम ऊर्जा का उपयोग करना चाहता है। स्व प्रेरित लोग उस मानसिक उबार से उबरने में सक्षम होते हैं। उन्होंने ऐसा करने के लिए खुद को प्रशिक्षित किया है। यहाँ आपको आत्म पराजित बनने से रोकने की एक तकनीक दी गई है।
हर बार जब आप अपने आप से कहते हैं, मुझे इसे आजमाने का मन नहीं है, तो एक कागज़ का टुकड़ा लें और इसका कारण लिखें। फिर उन चीज़ों को एक सूची लिखें जो आपके प्रयास ना करने पर नहीं बदलेंगी। उस दिन और समय को लिख लें जिसे आप एक शॉट आजमाने के लिए दे रहे हैं। उस दिन के लिए अपने फ़ोन पर अलार्म सेट करें। जब अलार्म बज जाए तो उन तकनीकों को आजमाएँ जो हम आपको यहाँ सिखाते हैं। यदि आप इन तीन खतरों से बच सके तो आप बहुत अच्छा करने जा रहे हैं। चलिए अगले अध्याय पर चलते हैं। चैप्टर टू, आकर्षित करने वाली चार चरणीय प्रणाली। आपको खेल के नियम सीखने होंगे और फिर आपको किसी और से बेहतर खेलना होगा। एल्बर्ट आइंस्टाइन। तो यहाँ यह है आकर्षण और प्रलोभन की चार चरणीय प्रणाली। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप किस प्रकार के रिश्ते की तलाश में हैं, यह प्रणाली काम करेगी। मेरे पास ऐसे छात्र हैं जिन्होंने जंगली यौन रोमांचों में भाग लिया है, कुछ ऐसे हैं जिन्होंने लाखों रुपए कमाए हैं और कुछ ऐसे हैं जिन्होंने अपने सपनों की महिला ढूंढ ली है और घर भी बसा लिया है। सभी समान सिद्धांतों का उपयोग कर रहे हैं। यह एक ऐसी प्रणाली है जो आपको बातचीत शुरू करने से लेकर सौदा बंद करने तक ले जाएगी। इस प्रणाली को नियंत्रित करने वाले सिद्धांत सार्वभौमिक हैं, जिसका अर्थ है कि आप उन्हें सभी प्रकार के प्रलोभनों पर लागू कर सकते हैं, चाहे आप किसी महिला से बार में मिल रहे हो या ऑनलाइन डेटिंग पर। सिस्टम यह काम करेगा। आपको बस सिद्धांतों पर पकड़ बनाने की ज़रूरत है। वे सार्वभौमिक हैं और नहीं बदलेंगे। यह ऐसी तकनीकें हैं जो हर स्थिति में अलग-अलग होंगी। इस कला को सीखने वाले किसी भी व्यक्ति को डेटिंग के लिए विभिन्न प्रकार के स्थानों और प्लेटफॉर्मों के साथ प्रयोग करना चाहिए। आप जितना अधिक प्रयोग करेंगे और जितना अधिक फीडबैक अपने आप के लिए प्राप्त करेंगे, आपको उतना ही बेहतर मिलेगा। उसने कहा, चलो शुरू करें।
स्वयं को तैयार करें। प्रलोभन आत्म खोज की यात्रा है। खुद को साझा करने के लिए आपको खुद को जानना होगा। अधिकांश लोग अपनी क्षमता को कम आंकते हैं। वे जोखिम ना लेने का निर्णय लेते हैं या किसी ऐसी चीज़ में समय नहीं लगाते हैं जो वास्तव में उनके जीवन को बदल सकती है, क्योंकि उन्हें यात्रा के दौरान सामने की जाने वाली असुरक्षाएँ का डर होता है। कुछ लोग सफलता से डरते हैं। क्या होगा अगर यह सब काम कर गया और वे किसी ऐसे व्यक्ति के साथ जुड़ गए जो उनकी लीग से बाहर है? अपने आप को तैयार करने के लिए बैठें और इस बात पर विचार करें कि इस पुस्तक को पढ़ने के लिए आपकी सच्ची प्रेरणाएँ क्या हैं, आप क्या खोज रहे हैं और वास्तव में आप इससे क्या प्राप्त करने की उम्मीद करते हैं। शुरुआत करने के लिए सबसे अच्छी जगह यह देखना है कि आप क्या खो रहे हैं। बस निम्नलिखित प्रश्नों के बारे में सोचें या उनके उत्तर लिखें। आप आकर्षण और प्रलोभन की कला क्यों सीख रहे हैं? क्या आप प्यार की तलाश में हैं? लिंग साहचर्य, आपको क्या लगता है कि इसे सीखने से आपको उस लक्ष्य को प्राप्त करने में कैसे मदद मिलेगी? जब आप इस विशेष लक्ष्य को प्राप्त कर लेंगे तो चीज़ें किस प्रकार भिन्न होंगी? लोग आपको कैसे देखेंगे? आप स्वयं को कैसे देखेंगे? क्या आप इस कला का अभ्यास करने के लिए समय लगाने के लिए तैयार हैं? क्या आप संपर्क करने और अस्वीकृति का सामना करने के लिए तैयार हैं? अस्वीकृति आने पर आप उससे कैसे निपटेंगे? जब हालात कठिन हो जाएँ तो आप खुद को वापस ऊपर खींचने के लिए क्या करेंगे? आप किस प्रकार की महिलाओं को अपने जीवन में आकर्षित करने का प्रयास कर रहे हैं? आप किस प्रकार के रिश्तों की तलाश में हैं? यहाँ से शुरुआत करें और अपने मन में विचार करते समय आने वाले किसी भी अन्य प्रश्न का उत्तर दें। एक बार जब आपके पास कुछ उत्तर हो तो आप आगे बढ़ सकते हैं और सिस्टम सीखना शुरू कर सकते हैं। अगर आपको यह क्वेश्चन याद नहीं आ रहे हैं तो आप रिवाइंड करके इसे दोबारा से सुनें और उनका आंसर देने का प्रयास करें।
इस अभ्यास को ना छोड़ें, क्योंकि यह महत्वपूर्ण है कि आप शुरू करने से पहले यह समझें कि आप कौन हैं और आप क्या चाहते हैं। जब आप प्रलोभन की कला सीखते हुए आगे बढ़ें तो उस तरह का ध्यान केंद्रित रखें। यदि आप लोगों से बात करना सीखना चाहते हैं तो आपको सबसे अच्छी, सबसे आकर्षक पहचान विकसित करनी होगी। हम बाद में आपके जीवन की कहानी से मूल्य उत्पन्न करने वाले अध्याय में इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे। चरण एक, खोलें, ओपन। यह शुरुआत है, वह स्थान जहाँ आप किसी महिला या समूह के साथ बातचीत शुरू करते हैं। ध्यान रखें कि अधिकांश महिलाएँ आपसे संपर्क करने के लिए अकेले नहीं घूमती हैं, तो आपके अधिकांश दृष्टिकोण समूह होंगे। यह वह कदम भी है जहाँ अधिकांश लोग नौकरी छोड़ देते हैं। मैं आपको वह सिद्धांत सिखाने जा रहा हूँ कि जब आप संपर्क करें तो क्या करना चाहिए, और फिर कुछ तकनीकें प्रदान करूँगा जिनका उपयोग आप बातचीत शुरू करने के लिए कर सकते हैं। आपके लिए मेरा लक्ष्य बहुत सरल है। बिल्कुल अजनबियों के साथ सहज बातचीत करना शुरू रखें। जानें कि जब लोगों से संपर्क किया जाता है तो उन्हें क्या असहजता महसूस होती है। जानें कि दृष्टिकोण के डर को कैसे कम किया जाए, जिसे हम दृष्टिकोण चिंता कहते हैं। यदि आपको लगता है कि यह बहुत अधिक है तो चिंता ना करें, हम इसे तोड़ने जा रहे हैं और इसके बहुत सारे सहायक वीडियो हैं जिन्हें आप इसके अंत में दिए गए निर्देशों का पालन करके देख सकते हैं। अध्याय इस सामग्री का अभ्यास करने के बाद आपके पास लगभग किसी के भी साथ बातचीत शुरू करने का आत्मविश्वास और कौशल होगा। सबसे महत्वपूर्ण बात, उस तरह की महिलाएँ जिनसे आप हमेशा बात करना चाहते हैं। मेरे पास ऐसे छात्र हैं जिन्होंने पहले कभी किसी से संपर्क नहीं किया था। इस अध्याय में मेरे द्वारा सुझाई गई तकनीकों का अभ्यास करने के कुछ हफ्तों के बाद ही वे एक बार में जाने में सक्षम थे। किसी ऐसे व्यक्ति को इंगित कर सकते थे जिससे वे बात करना चाहते थे, और यदि अधिक नहीं तो कम से कम बातचीत करने में सक्षम थे।
चैप्टर टू, अट्रैक्ट, आकर्षित करें। चरण टू, आकर्षित करें। जब आप बातचीत कर रहे हैं तो आपका लक्ष्य सामाजिक मूल्य का निर्माण करना है। सामाजिक मूल्य सापेक्ष है और यह इस पर आधारित है कि आप जिस व्यक्ति या लोगों से बात कर रहे हैं, उनके प्रति आप कितने दिलचस्प हैं। इस चरण में हम इस पर काम करने जा रहे हैं कि आप उच्च सामाजिक मूल्यों को प्रामाणिक तरीके से कैसे व्यक्त करते हैं। लक्ष्य उन लोगों के विशिष्ट समूह के लिए खुद को दिलचस्प बनाना है जिनसे आप बात कर रहे हैं। यहाँ आकर्षण अनुभाग का लक्ष्य है। मूल्य निर्माण के लिए अपने ज्ञान और प्रदर्शन योग्य कौशल का उपयोग करना सीखें। अपनी पहचान बताने के लिए ऐसी कहानियाँ सुनाना सीखें जो प्राथमिकताओं और अनुभवों पर केंद्रित हों। जानें कि आपने प्रलोभनों में भावनात्मक उछाल पैदा करने के लिए सक्रिय वैराग्य का उपयोग कैसे करें। आप जो कुछ भी करते हैं या कहते हैं, वह मूल्य निर्माण का एक उपकरण हो सकता है। यह सब समझने के बारे में है कि मूल्य कैसे बनाया और संप्रेषित किया जाता है। यह वास्तव में व्यवस्था का सार है। सामाजिक मूल्य का निर्माण यह उन अनुभागों में से एक है जिसे परीक्षित करने में आप सबसे अधिक समय व्यतीत करेंगे। इसके बहुत सारे टुकड़े हैं, लेकिन एक बार जब आप इसका अभ्यास कर लेंगे तो आपका सामाजिक जीवन संपात मंडल में बदल जाएगा। एक बार जब आप मूल्य निर्माण करना सीख जाते हैं तो आपकी अधिक तारीखें मिलेंगी, अधिक सेक्स मिलेगा, जो आप चाहते हैं उससे मिलेगा, और भी बहुत कुछ। चरण तीन, कनेक्ट होना। किसी महिला के साथ रोमांटिक रूप से जुड़ने के लिए आपको उसे बताना होगा कि आप रुचि रखते हैं। मूलतः यह अध्याय समय के बारे में है। आकर्षण और प्रलोभन में एक विशिष्ट समय होता है जब आपको उसे बताना होगा कि आप रुचि रखते हैं। अधिकांश लोगों का समय खराब होता है और उन्हें इस बात की बहुत कम समझ होती है कि किसी प्रभावी ढंग से प्रशंसा कैसे की जाए। इस अध्याय में आप सीखेंगे एक शानदार तारीफ कैसे करें, तारीफ से अधिकतम प्रभाव कैसे प्राप्त करें।
मोहक तारीफ का समय, किसी की तारीफ कब नहीं करनी चाहिए। यह आपकी रुचि का बहुत जल्दी इंगित करने में समस्या है। किसी महिला को यह बताना कि आप उसमें रुचि रखते हैं, बहुत सीधा और ईमानदार लगता है। कितने लोग महिलाओं को केवल यह कहकर लुभाने की कोशिश करते हैं कि उनकी आँखें सुंदर हैं, ढेर सारे। वे ऐसा क्यों करते हैं? क्योंकि उसकी तारीफ करना अच्छा लगता है। दुर्भाग्य से यदि किसी व्यक्ति को वही प्रशंसा बहुत अधिक मिलती है तो यह पृष्ठभूमि में फीका पड़ जाता है। एक ऐसा पैटर्न बन जाता है जिस पर आप ध्यान नहीं दिया जाता है। अधिकांश आकर्षक महिलाएँ ने एक ही प्रशंसा हजारों बार सुनी है। तो यदि आप अगले व्यक्ति हैं जो उसे बताते हैं कि आपकी आँखें सुंदर हैं, तो अनुमान लगाएँ कि वह क्या सोचती है। हाँ, उनमें से एक और अगला। प्रलोभन के भीतर तारीफ के उचित समय को समझकर आप सीखेंगे कि उस पैटर्न को कैसे तोड़ा जाए और ऐसी तारीफ करें जो वास्तव में महसूस की गई और प्रामाणिक हो। यहाँ समय महत्वपूर्ण है, उस पर ध्यान दें। जब आप किसी की तारीफ करते हैं तो यह हमेशा एक अच्छी बात है, लेकिन अगर आप उचित समय के साथ किसी की तारीफ करना सीख जाते हैं तो आप वास्तव में प्रभाव डाल सकते हैं और बातचीत की गतिशीलता को बदल सकते हैं। चरण चार, आकर्षित करें। यह वह अध्याय है जहाँ आप चुंबन या उससे आगे जाने के बारे में सीखेंगे, जहाँ आप सीखते हैं कि मीटिंग या तारीख कैसे निर्धारित करें, जहाँ आप सीखते हैं कि किसी व्यक्ति या लोगों के समूह को एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे ले जाया जाए। एक तकनीक है जो मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ जो आपको इन सभी लक्ष्यों को पूरा करने में मदद करेगी और इसे सीडिंग कहा जाता है। इस अध्याय में आप सीखेंगे कि किसी डेट या मीटिंग के सही तरीके से चयन कैसे करें, किसी को एक स्थान से दूसरे स्थान पर कैसे उछालें, और बस इतना ही। वे चार कदम आपको दूसरी मुलाकात तक ले जाएँगे। एक बार जब इन चार बुनियादी चरणों को सीख लेंगे तो इस सारी सामग्री का पालन करना वह सब कुछ है जो आपको जानना आवश्यक है। लक्ष्य आपको संपूर्ण पैकेज बनाना है, एक ऐसा व्यक्ति जिससे अन्य लोग ईर्ष्या करते हैं और जानना चाहते हैं।
पुस्तक के अंत में आपको उन लोगों के साक्षात्कार मिलेंगे जिन्हें मैंने व्यक्तिगत रूप से पढ़ाया है और आप उनके अनुभव के बारे में पढ़ सकते हैं। वे इस मुकाम तक कैसे पहुँचे? आप एक ऐसे व्यक्ति के बारे में सुनेंगे जो जिस लड़की से प्यार करता है उसके साथ अभी स्वस्थ संबंध बनाए रखा है, साथ ही स्वस्थ और ईमानदार तरीके से नई महिलाओं को अपने यौन जीवन में लाता रहता है। उन्होंने इस सामग्री का अभ्यास कैसे किया? आप एक पूर्व छात्र से सुनेंगे जो अब तक एक कोच बन चुका है। इस कौशल को सीखने के प्रयास में वह हर दिन बाहर जाते थे, अभ्यास करते थे, सुधार करते थे और यहाँ तक कि स्टैंड अप कॉमेडी भी करते थे। सफलता पाने के लिए उन्हें किन बाधाओं के पार करना पड़ा? जानें कि कैसे एक छात्र अपंग दृष्टिकोण की चिंता से एक ऐसा व्यक्ति बन गया जो किसी से भी संपर्क कर सकता है। उन सभी को किस प्रकार की सफलता मिली है और आप अपने लक्ष्य कैसे प्राप्त कर सकते हैं। मैंने जिस भी छात्र का साक्षात्कार लिया, उसने अधिक सेक्स, बेहतर पेशेवर जीवन और एक स्थिर प्रेमिका का अनुभव किया है। अलग अलग लक्ष्य हर एक ने हासिल किए। यह वह सामाजिक सुपर हीरो बनने का समय है जो आप हमेशा से बनना चाहते थे। जब मित्रों और प्रेमियों की बात आती है तो यह आपके लिए विकल्प चुनने का समय है। यह उन लोगों से मिलने का समय है जिनसे आप हमेशा मिलना चाहते थे। किसी ऐसे व्यक्ति से जिससे आप कुछ ही समय में पहले मिले थे। कहें, आप सबसे दिलचस्प व्यक्ति हैं जिनसे मैं कभी मिला हूँ। विकल्प रखने के लिए आपका स्वागत है। आपके नए और बेहतर सामाजिक जीवन में आपका स्वागत है। आकर्षित करने में आपका स्वागत है। चैप्टर थ्री, मोहक मनोविज्ञान, मानसिकता और आंतरिक खेल। यह आलोचक नहीं है जो मायने रखता है। वह आदमी नहीं जो बेचता है कि मजबूत आदमी कैसे लड़खड़ाता है या जहाँ काम करने वाला उन्हें बेहतर कर सकता था।
श्रेय उस आदमी का है जो वास्तव में अखाड़े में है, जिसका चेहरा खराब है, धूल और पसीने और खून से, जो बहादुरी से प्रयास करता है, जो गलती करता है, जो बार बार गलती करता है, क्योंकि त्रुटि और कमी के बिना कोई प्रयास नहीं होता। लेकिन जो वास्तव में कर्म करने का प्रयास करता है, जो महान उत्साह, महान भक्ति को जानता है, जो खुद को एक योग्य उद्देश्य में खर्च करता है, जो अंत में उच्च उपलब्धि की जीत को सबसे अच्छी तरीके से जानता है और जो सबसे बुरी स्थिति में यदि वह असफल होता है तो कम से कम बहुत साहस करते हुए असफल हो जाता है, ताकि उसका स्थान कभी भी उन ठंडे लोगों के साथ ना हो और डरपोक आत्माएँ जो ना तो जीत जानती हैं और ना ही हार। रूजवेल्ट। प्रलोभन आपके बारे में नहीं है, यह उस व्यक्ति के बारे में है जिसे आप आकर्षित कर रहे हैं। महान प्रलोभक स्वयं को उन लोगों के स्थान पर रखते हैं जिन्हें वे प्रलोभित करना चाहते हैं। वे स्वयं को अन्य लोगों के दृष्टिकोण से देख सकते हैं और सामाजिक स्थिति में आगे क्या करना है, इसके बारे में रणनीतिक राय ले सकते हैं। इस तरह क्लियोपेट्रा, जूलियस सीजर और मार्क एंटनी को लुभाने में सक्षम थी। सबसे महत्वपूर्ण कौशलों में से एक जिससे आप परिचित होना चाहेंगे, वह यह समझता है कि दूसरे लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। परसोना, एक्सरसाइज, यह सब यह देखने के बारे में है कि दूसरे लोग आपको कैसे देखते हैं। ऐसा करने के लिए आपको नोट्स लेने और डाटा एकत्र करने की आवश्यकता होगी। आप इसे किसी ऐसे व्यक्ति के साथ कर सकते हैं जिसे आप पहले से जानते हो। उनसे यह एक सरल प्रश्न पूछें, यदि आपको किसी ऐसे व्यक्ति से मेरा वर्णन करना हो जो मुझसे कभी नहीं मिला, तो आप मेरे बारे में क्या कहेंगे? फिर पूछें, मैंने ऐसा क्या किया है या कहा है जिसके कारण आप मेरा वर्णन किस तरह करते हैं?
जितना हो सके उतने लोगों से ये दो प्रश्न पूछें और यह पता लगाने का प्रयास करें कि समानताएँ कहाँ हैं। यदि हर कोई कहता है कि आप एक अच्छे व्यक्ति हैं तो संभवतः आप एक अच्छे व्यक्ति हैं। यदि हर कोई कहता है कि आप स्वार्थी हैं तो आप स्वार्थी हैं। यह बहुत सरल है, लेकिन अगले चरण के लिए आवश्यक है। अब जब आपके पास यह जानकारी है तो आप इसका क्या कर सकते हैं? खैर, पहली चीज़ जो आप कर सकते हैं वह है अपने आप से पूछें, क्या जब मैं लोगों को जानना चाहता हूँ तो क्या मैं इसी तरह दिखना चाहता हूँ? यदि आप उत्तर से संतुष्ट हैं तो बढ़िया, यदि आप नहीं हैं तो आपको गहराई से देखना होगा और निर्णय लेना होगा कि क्या आप इन गुणों को बदलना चाहते हैं और आप इन गुणों को कैसे बदलने जा रहे हैं। बाद में जब हम आपकी जीवन कहानी के साथ दिलचस्प और मूल्य उत्पन्न करने वाले हो जाते हैं तो हम आपकी पहचान को और अधिक आकर्षक संस्करण में ढालना शुरू कर सकते हैं। हम में से प्रत्येक के पास अलग-अलग गुण होंगे जिन्हें हम बदलना चाहते हैं। शुरुआत में ही यह जानना महत्वपूर्ण है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं, ताकि आप समय के साथ एक अधिक आकर्षक पहचान विकसित कर सकें और करने पर काम कर सकें। हम में से प्रत्येक के पास अलग-अलग गुण होंगे जिन्हें हम बदलना चाहते हैं। शुरुआत में ही यह जानना महत्वपूर्ण है कि लोग आपके बारे में क्या सोचते हैं। कहानी और नियमित स्टैक का परिचय में कुंग फू फ़िल्मों का बहुत बड़ा प्रशंसक बन गया। जब मैं बच्चा था तो मैं स्क्रीन पर पात्रों को उनके रूप और कटाव करते देखता था और अपने लिविंग रूम में अभ्यास करता था। मैंने सोचा कि मार्शल आर्ट महाशक्तियों तक पहुँचने का सबसे स्पष्ट रास्ता है। मुझे नहीं पता था कि उन कटाव या रूपों का उद्देश्य क्या था। मैंने बस सोचा था कि वे अद्भुत दिख रहे हैं। मैं अब भी देखता हूँ, वर्षों बाद जब मैंने अपने लिविंग रूम के बजाय एक स्कूल में मार्शल आर्ट का अध्ययन शुरू किया तो मुझे पता चला कि उनका उद्देश्य क्या था। अधिकांश पारंपरिक मार्शल आर्ट स्कूलों में कटास या फॉर्म कोरियोग्राफर की गई तकनीकों या आंदोलनों का संग्रह है।
प्रत्येक रूप या काटा रूप में निहित तकनीकों के माध्यम से कई सिद्धांतों का व्यक्त करता है। उनमें फुटवर्क, विशिष्ट घूंसे या किक, ब्रेक फॉल, कुछ ध्यानात्मक टुकड़े भी शामिल हो सकते हैं। आमतौर पर फॉर्म युद्ध के लिए नहीं होते हैं। जब तक आप आंतरिक स्तर पर सिद्धांतों का नहीं समझ लेते, तब तक इनका बार बार अभ्यास किया जाना चाहिए। वे मार्शल आर्ट पहले की पहेली का एक टुकड़ा है, लेकिन किसी भी तरह से सब कुछ नहीं। नियमित स्टैक कटास या रूपों का प्रलोभन संस्करण है, कुछ मामूली अंतर के साथ। एक नियमित स्टैक सामग्री का एक संग्रह है जो आपको प्रलोभन के सिद्धांतों को समझने में मदद करने के लिए है। इनमें प्रलोभन के प्रत्येक चरण के लिए एक या अधिक तकनीकें शामिल हैं। यदि आप अभ्यास के लिए नियमित स्टैक का उपयोग कर रहे हैं तो यह महत्वपूर्ण है कि आप सामग्री का उपयोग करने से पहले उसे ज़ोर से बार बार बोलने का अभ्यास करें। आप यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि आप जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं। इस तरह यदि जिन लोगों से आप बात करने जा रहे हैं वे भ्रमित हो जाते हैं तो आप जो कह रहे हैं उसे अधिक स्पष्ट रूप से दोहराया जा सकता है। आपको सामग्री को क्रम से याद रखना चाहिए। प्रलोभन की एक संरचना होती है। जानें कि आपकी दिनचर्या स्टैक में कहाँ फिट बैठती है और उस क्रम को याद रखें। आप मानते हैं कि नियमित ढेर आपका संपूर्ण आकर्षण नहीं है, वे अभ्यास करने के लिए तकनीकों का संग्रह है। उनका उपयोग वापस लेने के लिए किया जा सकता है, लेकिन हर समस्या को हल करने के लिए नियमित स्टैक पर भरोसा नहीं किया जा सकता। वे प्रलोभन सीखने के लिए महान उपकरण हैं क्योंकि वे आपको सहारा लेने के लिए कुछ दे सकते हैं। यदि आप नहीं जानते कि आप कहाँ आकर्षण में हैं या आप यह कहने के लिए कुछ सोच नहीं पा रहे हैं कि नियमित स्टैक एक जीवन रक्षक हो सकता है, तो मान लें कि आपने सामग्री याद कर ली है। जब आप जानते हैं कि आप प्रलोभन में कहाँ जा रहे हैं तो यह आपकी शुरुआती बातचीत की अराजकता को और अधिक स्पष्ट कर सकता है, जो आत्मविश्वास के रूप में सामने आ सकता है। जब तक कि आप सामग्री के बारे में आग्रही ना हो।
अब मैं आपको एक नियमित स्टैक की संरचना दिखाता हूँ। इसे बनाने के लिए पहली चीज़ जो आपको जाननी चाहिए वह है अंतः क्रिया के चरण। हमारे लिए चरण है खोलें, आकर्षित करें, जुड़ें, आकर्षित करें। आपको यह सुनिश्चित करना चाहिए कि आपके पास निम्नलिखित सभी के लिए दिनचर्या हो। कम से कम एक ओपनर, दो से अधिक नहीं। उच्च मूल्य, खेल, बार दांव आदि के प्रदर्शन, पहचान कहानियाँ, सक्रिय उदासीनता दिखाने का एक तकनीक, सक्रिय रुचि दिखाने की एक तकनीक, डेट के लिए बीज, बाउंस के लिए बीज। आप इस पुस्तक को बाद में सीखेंगे कि अपना स्वयं का ढेर कैसे बनाया जाए। एक बार जब आप अपनी कहानियाँ और दिनचर्या चुन लेते हैं तो उन्हें अच्छी तरीके से याद किया जाना चाहिए और प्रस्तुति के लिए अभ्यास किया जाना चाहिए। बॉडी लैंग्वेज, टोनलिटी और वॉल्यूम डायनेमिक्स और मर्फी के युद्ध के नियमों में से एक को याद रखें, कोई भी योजना दुश्मन के साथ पहले संपर्क से नहीं बचती है। मतलब यह एक नियमित स्टैक एक रणनीति है, लेकिन यह संपूर्ण प्रलोभन नहीं है। कार्यक्षेत्र में हालात बदलेंगे। जब कर्व बॉल आप पर फेंकी जाए तो युद्ध अभ्यास के लिए तैयार रहें। दृष्टिकोण चिंता पर विजय। दृष्टिकोण चिंता आपके सिर में नकारात्मक आवाज़ है जो आपको दृष्टिकोण ना करने के लिए कहती है। यह आपको एक महिला की ओर जाने से रोकती है। परिणाम प्रयास ना करने के लिए एक के बाद एक बहाने हैं। <clears throat> महिलाओं से संपर्क करना इतना कठिन क्यों है? आइए पहले भाग से शुरू करते हैं। आपको महिलाओं से संपर्क करने में इतनी कठिनाई क्यों होती है? प्रलोभन से संबंधित अधिकांश विषयों की तरह गेम में पुरुष होने के कारण कई अलग-अलग उत्तर होते हैं। हालांकि कुछ व्यापक कारण जिनके कारण महिलाओं से संपर्क करना मुश्किल हो सकता है, उनमें शामिल है व्यक्तिगत अनुभव। हम सभी के पास महिलाओं से संपर्क करने के ऐसे अनुभव हैं जहां हमने आहत और अपमानित महसूस किया है। दुर्भाग्य से हमारे दिमाग में इन्हें उस समय से ज़्यादा याद रखना मुश्किल है जब चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से चल रही थी। ये अतीत के अनुभव आपको भविष्य में आने से रोकते हैं।
अनुभव की कमी। इसके विपरीत अनुभव की कमी है। आप महिलाओं से ज़्यादा संपर्क नहीं करते हैं, इसलिए आपको लगता है कि यह बहुत बड़ी बात है और इसका अंत अनिवार्य रूप से विनाशकारी होगा। अपनी चीज़ों को अपने दिमाग में इस कदर बना लिया है कि क्या गलत हो सकता है, इसकी कल्पना आपको चीज़ों को सही करने के लिए आवश्यक अनुभव प्राप्त करने से रोक रही है। कहानी और नियमित स्टैक का अभाव आपको ऐसा नहीं लगता आपके पास कहने के लिए कुछ भी अच्छा है, क्योंकि आपने अपने स्टैक पर होमवर्क नहीं किया है। इसे ठीक करना सबसे आसान चीज़ों में से एक है, क्योंकि आप जो कहने जा रहे हैं उसमें समय लगाने के बारे में याद रखें कि रात को बाहर निकलने से पहले भी बहुत सारे खेल होते हैं। पेडस्टलाइजन। आप एक ऐसी महिला को देखते हैं जिसके प्रति आप अत्यधिक आकर्षित हैं और आपको लगता है कि आप उससे संपर्क नहीं कर सकते क्योंकि वह आपके लीग से बाहर है। जाहिर तौर पर अपने स्टाइल को अपनी पत्नी के बगल में खड़ा नहीं देखा होगा। स्टाइल लाइफ अकादमी में हम आपको जो कुछ सिखाते हैं उसका एक बड़ा हिस्सा इस पर केंद्रित है। रूप मायने में रख सकता है, लेकिन उतना नहीं जितना आप सोचते हैं। और वैसे भी जब आप आकर्षण की कमी पर काबू पा सकते हैं, जब बात सीधे नीचे आती है। जब बात सीधे नीचे आ जाती है तो चिंता से निपटने का केवल एक ही उत्तर है। तो आइए कुछ सामान्य समस्याओं के बारे में बात करें जो पुरुषों को महिलाओं के पास आने पर सामना करना पड़ता है। आप बहुत गंभीर हैं। आप क्या बेहतर कर सकते हैं ताकि आप उस प्रकार के सकारात्मक अनुभव का निर्माण कर सकें जो हर दृष्टिकोण के साथ महिलाओं से संपर्क करना इतना आसान बना देंगे। किसी महिला के पास आना और पहले तो बहुत गंभीर हो जाना विनाश का नुस्खा है। यह चीज़ों को अजीब और तनावपूर्ण बना देता है। इसके बजाय हल्का दृष्टिकोण चुनें, वह जिसमें वह हंसेगी, मुस्कुराएगी और सोचेगी कि आप कौन हैं और क्या हैं। आप किसी चुनौती को संभाल नहीं सकते। बहुत से लोग अपने लक्ष्य से भटकते ही इसे विफल कर देते हैं।
यह आपकी ओर एक कर्व बॉल फेंकती है और आप उसे खो देते हैं। यह कोई आकर्षक प्रतिक्रिया नहीं है। मुसीबत के पहले संकेत पर घबराने के बजाय तूफान का सामना करना सीखें। आप बहुत ज़रूरतमंद हैं। दूसरी ओर, आप उसे प्रभावित करने के लिए बहुत अधिक प्रयास कर रहे होंगे, या तो मनोरंजन करके या गलत तरीकों से या खराब समय के साथ उच्च मूल्य प्रदर्शित करने का प्रयास करके। यह ज़रूरतमंद के रूप में सामने आता है और जब प्रलोभन की बात आती है तो ज़रूरतमंदता क्रिप्टोनाइट है। आप उसके समय के लिए भुगतान कर रहे हैं। किसी के लिए पेय या रात्रि भोज खरीदना ठीक है, बस यह सुनिश्चित करें कि आप उसका समय नहीं खरीद रहे हैं। यदि वह व्यक्ति मुफ्त चीज़ों के लिए इधर-उधर भटक रहा है तो आप उसके समय का भुगतान कर रहे हैं। यदि वे आपके साथ इसलिए टिके हुए हैं क्योंकि वे आपके साथ अपने समय का आनंद ले रहे हैं और आप उन्हें शानदार दिखने के लिए कुछ खरीदना चाहते हैं, तो ऐसा करें। इसके अलावा मूर्ख मत बनो। यह किसी के समय के लिए भुगतान करने जितना ही बुरा है। आप पर्याप्त रूप से बाहर नहीं जा रहे हैं। क्या लगता है दोस्तों, महीने में एक बार बाहर जाने से इसमें कटौती नहीं होगी? निश्चित रूप से आपके पास जीने के लिए एक जीवन है, लेकिन कोशिश करें और सप्ताह में कम से कम एक दो बार बाहर निकलें और जो सीख रहे हैं उसका अभ्यास करें। मेरा तर्क है कि एक रात की आखिरी रात और अगली रात की पहली रात के बीच एक सप्ताह से अधिक का समय आपके आराम के स्तर के मामले में एक बड़ा झटका होगा। आप संपर्क ना करने के लिए बहाने बनाते हैं। संपर्क ना करने का हमेशा कोई ना कोई कारण होता है। हालांकि आप इसे जितना अधिक करेंगे, आप इसमें उतना ही बेहतर होते जाएंगे। जब भी आप अपने दिमाग में वह छोटी सी आवाज़ सुने जो आपको बताए कि आपका संपर्क क्यों नहीं करना चाहिए, तो उसे चुप रहने और तुरंत पास आने के लिए कहें। दृष्टिकोण की चिंता होना एक नियमित आदमी और एक आत्मविश्वासी आदमी के बीच अंतर नहीं है। वास्तविक अंतर यह है कि आत्मविश्वासी पुरुष इस चिंता का अनुभव करते हैं और इससे उबर जाते हैं। यह एक विचार प्रयोग है। यदि आप सौ प्रतिशत होते तो क्या यह डर अभी भी मौजूद होता?
निश्चित रूप से आपने संपर्क किया तो महिला मिलनसार होगी, आपसे बात करना चाहेगी या आप में रुचि भी लेगी। दूसरे शब्दों में, यदि कोई जोखिम नहीं होता तो आप उससे संपर्क करते, है ना? अपने आप से पूछें, अस्वीकार किए जाने या शर्मिंदा होने के स्थायी परिणाम क्या होता है? अधिकतर बस एक बुरी याददाश्त, एक अनुस्मारक कि आपको अधिक अभ्यास की आवश्यकता है। सबसे बड़ी गलती यह है, कोशिश करने में बहुत शर्माना। जैसा कि वेन ग्रेट्ज़की ने कहा, आप जो शॉट नहीं लेते उनमें से सौ प्रतिशत चूक जाते हैं। आपका संभावित लाभ महत्वपूर्ण है। सबसे अच्छी स्थिति यह है कि वह आपको पसंद करती है, आपको उसका नंबर मिलता है और आप डेट पर जाते हैं। वह कुछ भी हो, आप उससे बात करके कुछ सीखते हैं। आप अगली बार उस ज्ञान को लागू करें, आप बेहतर हो जाएंगे। किसी महिला से संपर्क करने का जोखिम इनाम आपके पक्ष में ही है। आपके पास आने से पहले आप अपनी चिंता महसूस करेंगे, लेकिन इस बार अपने आप से कहें, यह कोई बड़ी बात नहीं है, मैं इसे संभाल सकता हूँ। अपने डर को महसूस करो, इसे पहचानो, इसे अपने दिमाग में एक तरफ रख दो और जाओ। आपके पास खोने के लिए कुछ नहीं है और पाने के लिए सब कुछ है। एक बहुत ही सामान्य प्रश्न जो मेरे छात्र मुझसे पूछते हैं, आपकी दृष्टिकोण संबंधी चिंता कब दूर हुई? सही उत्तर यह है कि ऐसा कभी नहीं होता। यह अक्सर समय के साथ कम हो जाता है, लेकिन कुछ हद तक यह हमेशा बना रहेगा। दृष्टिकोण की चिंता पूरी तरह से सामान्य है। अच्छी खबर यह है कि सबसे शर्मीले लोग भी वास्तव में प्रयास करने पर दृष्टिकोण की चिंता को कम कर सकते हैं। आप भी कर सकते हैं। हर कोई यह कर सकता है। इसलिए जब आप वहाँ अभ्यास कर रहे हैं तो यहाँ कुछ तकनीकें दी गई हैं जिनका उपयोग आप यह सुनिश्चित करने के लिए कर सकते हैं कि चिंता आपको खुलने से नहीं रोकती है। तकनीक एक, यह एक बैंड एड को फाड़ने जैसा है। यदि आप चिंता से निपटने के बारे में बहुत अधिक सोचते हैं और इसे धीरे धीरे दूर करने का प्रयास करते हैं तो आप इससे भी बदतर बना देंगे। आपको बस इसे तोड़ना है, मतलब आपको बस दृष्टिकोण बनाना है।
ध्यान दें कि दिन का पहला सेट हमेशा सबसे कठिन होता है। बस इससे उबरने का प्रयास करें। एक बार जब आप पहला दृष्टिकोण अपना लेंगे तो बाकी काम आसान हो जाएगा। आप जितना सोचते हैं उससे अधिक मजबूत है। याद रखें, आपके चिंतित होने का एकमात्र कारण यह है कि आप उन लोगों से बात करना चाहते हैं और आप चिंतित हैं कि वे आपके बारे में क्या सोचेंगे। जोखिम उठाएं और देखें क्या होता है। तकनीक दो, माइक्रोस्कोपिंग। यदि पावर थ्रू काम नहीं करती तो धीमा करने का प्रयास करें और दृष्टिकोण को छोटे टुकड़ों में तोड़ दें। माइक्रोस्कोपिंग तकनीक छोटी कठिन है पर लेकिन अगर आप ईमानदार रहें और ध्यान रखें तो यह कभी विफल नहीं होती। जब आपकी चिंता इतनी बढ़ जाती है कि आपको पंगु बना देती है तो आपको इसका मतलब यह है कि अपने दिमाग और शरीर को बहुत कठिन चुनौती दे दी है। कार्य को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ने का प्रयास करें। उदाहरण के लिए, मैं उस बेहद आकर्षक महिला से बात करने जा रहा हूँ। आपके लिए बहुत ज़्यादा हो सकता है। इसलिए दृष्टिकोण को कुछ बहुत छोटे, बहुत डरावने नहीं चरण में विभाजित करें। इस तरह शुरू करें, मैं उसकी दिशा में चलने जा रहा हूँ। अब यह हास्यास्पद लग सकता है, जैसे इसकी महिला से बात करने से कोई लेना देना ही नहीं हो, लेकिन बात यही है, आप गति बढ़ाने को मदद के लिए छोटे-छोटे कदम उठा रहे हैं जो चिंता पैदा नहीं करते। एक बार जब आप उसकी दिशा में आगे बढ़ रहे हों तो अपने लिए एक और लक्ष्य निर्धारित करें। एक बार जब मैं उसके पास खड़ा हो जाऊंगा तो मैं कहूँगा, अरे जल्दी से सवाल करो। यदि आप उन शब्दों को बोल सकते हैं तो आप जा चुके हैं। वापसी ना करने योग्य बिंदु से आगे निकल जाना। प्रश्न पूछें और समूह को खोलने की तुलना में प्रश्न पूछे बिना चले जाना अधिक अजीब होगा। एक समय में एक छोटा कदम उठाने से आप बातचीत में समाप्त हो जाते हैं। इस बिंदु पर आपके शरीर में चिंता बढ़ने की संभावना है, लेकिन इसने आपको वहां पहुंचने से नहीं रोका जहां आपको होना चाहिए था।
इसका इस्तेमाल करें बातचीत के पीछे उत्साह बढ़ाने के लिए इसे थोड़ी अतिरिक्त ऊर्जा दें। इस अभ्यास के बारे में सबसे अच्छी बात यह नहीं है कि यह कितना प्रभावी है, बल्कि यह तब भी काम करता है जब आपको कुछ ऐसा करना पड़ता है जो चिंता पैदा करता है। जब आपको चुंबन के लिए जाना हो या किसी लड़की को डेट पर चलने के लिए पूछना हो तो आप इसका उपयोग करने का प्रयास करें। छोटे छोटे कदम आपको सफलता की ओर ले जाएंगे। The heroic mind shaping exercise. कल्पना कीजिए कि यदि आप अपने पसंदीदा नायकों में से किसी एक का फ्रेम ले सकें। यह अभ्यास आपको दूसरों में सकारात्मक गुणों को पहचानने और उन्हें अपने भीतर विकसित करने में मदद करेगा। इस अभ्यास को करने के लिए आपको नीचे सूचीबद्ध चरणों की आवश्यकता है, जो एक विशेष आकर्षण और आकर्षित ऑडियो पाठ के साथ संयुक्त है। आप आसानी से विस्तार देख सकें। उन गुणों वाले पात्रों की एक सूची लिखें जिन्हें आप अपने फ्रेम में शामिल करना चाहेंगे। आपके लिए वह जेम्स बॉन्ड हो सकता है, द ग्रेट कैसिनोवा या कोई अन्य व्यक्ति, वास्तविक या काल्पनिक भी हो सकता है, जैसे एनिमे के कैरेक्टर्स या कार्टून कैरेक्टर्स जिसकी आप प्रशंसा करते हो या जो आपको पसंद हो। दूसरा, इस सूची में वह चरित्र चुने जिसे आप आसानी से विस्तार से देख सकें। उसके बाद मीडिया को ऐसा रूप चुने जिसके साथ आप इस चरित्र का सबसे अच्छा अनुभव कर सकें। यह एक फिल्म, एक इतिहास चैनल प्रस्तुति, एक किताब, पत्रिका, लेखकों की एक श्रृंखला या कुछ भी हो सकता है जो आपको लगता है कि फ़ायदेमंद होगा। उसके बाद बेझिझक कुछ रूपों को भी संयोजित करें। चरित्र को पूरी तरीके से बेहतर ढंग से समझने के लिए जो भी करना पड़े वह सब करें। इस बात पर ध्यान दें कि यह पात्र एक कैमरे से कैसे आपके शरीर में प्रवेश करता है, उसके चेहरे पर सूक्ष्म भाव कैसे है, वह कैसे बात करता है और कैसे अपने आप को आत्मविश्वासी दिखाता है।
अगर वह होता किसी फ़िल्म या किताब का यह विशिष्ट दृश्य जिसके बारे में लगता है कि इस चरित्र को सबसे अच्छे से चित्रित किया जा सकता है, उसे कई बार देखें या पढ़ें। एक बार जब आप यह सब कर लें तो एक शांत कमरे में बैठें और heroic mind shaping exercise audio file सुनें, जिसे आप इस अध्याय के अंत में पाएँगे। छात्रों के रूप में हम यह सब जानते हैं कि आलोचना महत्वपूर्ण है। यह हमें बेहतर बनने में मदद करती है, लेकिन यह अंदरूनी सूत्र हम जो बता रहे हैं, जिसके लिए हम बेकरार हैं, वह किसी का काम नहीं है। यह एक तरीका है जिससे आप उसे एक बुरे अंदरूनी व्यक्ति से एक मददगार व्यक्ति में बदलने के लिए खुद को प्रशिक्षित कर सकते हैं। जब अभ्यास की बात आती है तो स्वयं से वह आलोचना स्वीकार ना करें जो आप एक अच्छे विंगमैन से स्वीकार नहीं करेंगे। एक अच्छा विंगमैन आपको कभी भी नहीं बताएगा कि आप बेकार हैं या आप महिलाओं के साथ कभी अच्छे नहीं होंगे, और उम्मीद है कि आप उस तरह के बेकार आलोचना बर्दाश्त नहीं करेंगे। यदि आपके विंगमैन ने आपसे कहा है कि आपको सीधे चलने के बजाय एक कोण में जाना चाहिए, तो आप संभवतः वह सलाह मान लेंगे क्योंकि यह मददगार है। वे, वे आपको जो बता रहे हैं वे आपको एक बेहतर प्रलोभक बना देगा और यही लक्ष्य है। जब आत्म आलोचना की बात आती है तो आपको उसी अंतर को पहचानने की आवश्यकता है। अपने आप को यह बताने से कि आप बेकार हैं आपको मदद नहीं मिलेगी, लेकिन खुद को विशिष्ट सलाह देने से मदद मिलेगी। मेरा सुझाव है कि आप एक नोट कार्ड ले जाएँ और हर बार जब आप अपने आप से कहें कि मैं बेकार हूँ या मुझे लड़की कभी नहीं मिलेगी या मैं बदसूरत हूँ, तो आप नोट कार्ड निकाल लेंगे। इस बार अपने लिए एक उपयोगी युक्ति लिखने जा रहे हैं। अपने आकर्षण को बेहतर बनाने के लिए आप एक या अधिक चीज़ें कर सकते हैं। आप कठोर हो सकते हैं, अपनी स्वयं की आकर्षक कमियों की ओर इशारा कर सकते हैं, लेकिन सुनिश्चित करें कि आप उन विचारों को लिख रहे हैं जिन्हें आप समस्या को ठीक करने के लिए परीक्षण कर सकते हैं। यहाँ विचार यह है कि आप अपने आप को बेकार आलोचनाओं को उपयोगी आलोचनाओं से बदलने के लिए प्रशिक्षित करें और अपने दिमाग में बैठे उस भयानक विचार को शांत करें।
चैप्टर फाइव, आकर्षण और प्रलोभन के बारह कारण जिन्हें हर किसी को अध्ययन करना चाहिए। मेरे लिए सबसे आश्चर्यजनक बात यह है कि हर एक व्यक्ति जो एक फ़िल्म देखता है, ज़रूरी नहीं है कि मेरी फ़िल्मों में से एक हो, वह अनूठे अनुभव का एक पूरा सेट लेकर आता है। अब सावधानीपूर्वक हेरफेर और अच्छी कहानी के माध्यम से आप हर किसी को एक ही तरह से ताली बजाने के लिए मजबूर कर सकते हैं। समय उम्मीद है कि एक ही समय पे हंसे और एक ही समय में डरे। स्टीवन स्पीलबर्ग। हम जानते हैं कि हम क्या हैं, लेकिन यह नहीं जानते कि हम क्या हो सकते हैं। William Shakespeare. पहला कारण, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन आपको दूसरों को प्रभावित करने में मदद करेगा। आकर्षण और प्रलोभन को समझने के लिए आपको इच्छा को समझना होगा। इच्छा ही प्रलोभन की शक्ति का मूल है। किसी को आकर्षित करना सीखने का अर्थ है कि उनकी कल्पना को उनकी अपनी इच्छाओं के बारे में जानने के लिए प्रेरित करना। हम यही अध्ययन करने जा रहे हैं। अपने शब्दों, अपने रूप, अपनी प्रतिष्ठा से इच्छाओं को कैसे पूरा करें। यदि आप प्रलोभन को समझते हैं तो आपको अपने आसपास की दुनिया पर बेहतर पकड़ होगी। आप समझ जाएँगे कि आप जो निर्णय लेते हैं वह क्यों लेते हैं और इस बात की बेहतर जानकारी होगी कि दूसरे जो निर्णय लेते हैं वह क्यों लेते हैं। आप समझ जाएँगे कि दुनिया, राजनेता और विज्ञापन आपको कैसे प्रभावित करते हैं। आप सीखेंगे कि किन चीज़ों के कारण आप उन लोगों के प्रति आकर्षित होते हैं जिनके प्रति आप आकर्षित होते हैं। प्रलोभन एक ऐसा कौशल है जिसमें लाभों की दुनिया होती है। कारण दो, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से नए अवसर खुलेंगे। हम में से कई लोग एक के बाद एक अवसर की तलाश में रहते हैं, लेकिन हम चूक जाते हैं। कभी-कभी ऐसा सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि हमें नहीं पता था कि पहले कोई अवसर था। मैं ऐसे बहुत से लोगों से मिला हूँ जिनके दोस्तों या सहकर्मियों पर क्रश था, जिन्हें लगता था कि डेक उनके खिलाफ खड़ा है और इसलिए उन्होंने कभी कोई कदम नहीं उठाया। वे सिर्फ दोस्त बनकर रह गए और बाद में पता चला कि दूसरे व्यक्ति को भी ऐसा ही लगता था।
और यदि उनमें से किसी एक ने कोई कदम उठाया तो वे एक साथ हो सकते हैं। महाकाव्य अनुपात की एक त्रासदी। आकर्षण और प्रलोभन आपको इस प्रकार के अवसरों को देखने की जागरूकता दे सकते हैं, यह समझने के लिए कि कब डेक वास्तव में आपके विरुद्ध खड़ा है और कब आपके नियंत्रण में। चरण तीन, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से आपको स्वयं को बेहतर ढंग से जानने में मदद मिलेगी। आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने का एक दुष्प्रभाव आत्म-समझ है। आकर्षण और प्रलोभन का एक महान छात्र बनने के लिए आपको खुद को दूसरे लोगों के स्थान पर रखना सीखना होगा, दुनिया के कई अन्य दृष्टिकोणों से देखना होगा। आपको खुद को उनकी आँखों से देखना होगा और पूछना होगा कि आप जो कर रहे हैं वह उनके लिए आकर्षक है या नहीं। कारण चार, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से आपको रोमांटिक, डेटिंग और यौन जीवन में सुधार होगा, आपके सामाजिक दायरे का विस्तार होगा और आपका नेटवर्क भी बढ़ेगा। आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करते समय आप मित्र बनाने जा रहे हैं, यह होने वाला है। अभ्यास करने के लिए आपको वहाँ जाना होगा और लोगों से मिलना होगा, और जैसा कि आप सिस्टम में गहराई से जाने पर सीखेंगे, पहला कदम लोगों को आपके साथ सहज बनाना सीखना है और दूसरा है मूल्य प्रदान करना। ऐसा करने से आपके मित्र बन जाएँगे। अपने आप को एक महिला के स्थान पर रखें। एक लड़का आपके पास जाता है, उसके आसपास रहना बहुत आरामदायक होता है। उसके पास बहुत अच्छी कहानियाँ हैं, एक दिलचस्प व्यक्तित्व है और उसने बातचीत को और अधिक मनोरंजक बनाने में मदद की है। क्या आप इस व्यक्ति को अपने सामाजिक दायरे में चाहेंगे? बिल्कुल। कारण पाँच, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन आपके जीवन में और अधिक रोमांच लाएगा। जो लोग आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करते हैं, उन्हें अपने आसपास की दुनिया की बहुत अच्छी समझ होती है, क्योंकि कला के लिए इसकी आवश्यकता होती है। जितना अधिक आप अपने आसपास की दुनिया के बारे में जानेंगे, उतनी अधिक बातचीत का हिस्सा बनेंगे और इससे भी बेहतर, आप उतनी अधिक बातचीत का नेतृत्व करने में सक्षम होंगे।
इसका मतलब है अपने शहर को जानना, अपने देश को जानना, अपने आसपास की संस्कृति को जानना और दुनिया के बारे में जितना हो सके उतना जानना। कारण छः, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन आपको विकल्प देगा। कल्पना कीजिए कि आप ऐसे जिस महिला से बात करने में रुचि रखते हैं, उसे बारे में नाइट क्लब में, सड़क पर या कहीं और देखें। अब कल्पना करें कि आप सीधे उसके पास जा सकते हैं और बातचीत शुरू कर सकते हैं, जो एक रोमांटिक, साहसिक कार्य की ओर ले जाती है। अभ्यास के साथ आप सर्वश्रेष्ठ की आशा करने के बजाय यह चुनने में सक्षम हो सकते हैं कि आप किसे डेट करना चाहते हैं। कारण सात, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन आपको एक नया दृष्टिकोण देगा। एक महान प्रलोभक बनने के लिए आपको स्वयं को अन्य लोगों के दृष्टिकोण से देखने में सक्षम होना होगा। आपको यह समझने की ज़रूरत है कि दूसरे आपको कैसे देखते हैं, ताकि आप रणनीतिक निर्णय ले सकें कि पहचान के कौन से टुकड़े साझा करने हैं। दूसरे लोग कैसे सोचते हैं और महसूस करते हैं, इस पर ध्यान देने से आप अपने दिमाग को खोलना शुरू कर देंगे कि दूसरे लोग ऐसा क्यों करते हैं, और यह आपके जीवन में कई मायनों में बदल सकता है, जितना मैं इस छोटे से खंड में बता सकता हूँ। कारण आठ, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से आपको क्षितिज का विस्तार होगा। जितना अधिक आप दुनिया के बारे में जानेंगे, उतनी अधिक बातचीत का हिस्सा बन सकते हैं और इससे भी बेहतर, आप उतनी अधिक बातचीत का नेतृत्व कर सकते हैं। मैं जिन लोगों को जानता हूँ जो प्रलोभन का अध्ययन करते हैं, वे भूखे सीखने वाले हैं। वे मेरे जानने वाले किसी भी अन्य व्यक्ति की तुलना में अधिक तेज़ी जानकारी का उपभोग करते हैं। यदि आप आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करते हैं तो एक बिंदु आएगा जहां आपको एहसास होगा कि आप अवशोषण में अधिक रुचि रखते हैं। नई जानकारी प्राप्त करना एक महान क्षण है। कारण नौ, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से आप अधिक आत्मविश्वासी बनेंगे। अधिकांश लोगों से पूछें कि किसे अन्य व्यक्ति को आकर्षित करने के लिए क्या करना पड़ता है, और वे लगभग हमेशा कहेंगे, आत्मविश्वास।
अधिकांश भाग के लिए वे सही हैं। आत्मविश्वास इसका एक बड़ा हिस्सा है, लेकिन आप सिर्फ़ आश्वस्त नहीं हो सकते। आपको छोटी छोटी सफलताओं से आत्मविश्वास पैदा करना होगा। तकनीकों का अभ्यास करने और सिद्धांतों को सीखने से आपके छोटे स्तर पर सफलता दिखाई देने लगेगी और समय के साथ वे सफलताएँ ढेर हो जाएँगी, जिससे आपको एक महान मोहक बनने का आत्मविश्वास मिलेगा। कारण दस, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन आपको अपने सर्वश्रेष्ठ रूप में बदल देगा। आत्म जागरूकता और सामाजिक जागरूकता का संयोजन जो आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से आता है, आपके लिए संचार को आसान और अधिक प्रभावी बना देगा। इस कौशल को सीखने के लिए अपना खून, पसीना और आँसू बहाने से जो आत्मविश्वास मिलेगा, वह आपको अपने जीवन के अन्य सभी क्षेत्रों में आत्मविश्वास देगा। आप नए कौशल सीखेंगे, नए कारनामों पर जाएँगे और आपके पास ढेर सारे नए दोस्त और जितने चाहें उतने प्रेमी होंगे। आप एक नए व्यक्ति होंगे। आप सबसे अच्छे व्यक्ति हो सकते हैं। कारण ग्यारह, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करके आप अधिक पैसा कमाएँगे। जैसा कि हमने पहले ही बताया है, प्रलोभन केवल रोमांस के बारे में नहीं है, यह व्यवसाय का भी हिस्सा है। एक बेहतर प्रलोभक बनने का अर्थ है संचार में बेहतर बनना। आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने से आपको जो जानकारी प्राप्त होगी, वह आपको दूसरों से कुछ कदम आगे सोचने और अधिक रणनीति बनने की अनुमति देगी। वह आपको व्यवसाय जगत में मौजूद जटिल सामाजिक गतिशीलता से निपटने में भी मदद करेगा। जैसे जैसे आप अभ्यास करेंगे, आप पाएँगे कि सौदे करना, बैठकें करना और अंततः अधिक पैसा कमाना आसान हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों की ज़रूरतों और इच्छाओं के बारे में अधिक जागरूक होंगे। कारण बारह, आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करके आप अधिक सेक्स को आकर्षित कर पाएँगे। अधिकांश लोगों के लिए प्रलोभन, रोमांस और रिश्तों के बारे में है।
यह मेरे अधिकांश छात्रों के लिए नंबर एक लक्ष्य है। यदि आप इस कौशल को सीखने में समय लगाते हैं तो न केवल आप संबंध बना पाएँगे, बल्कि उस प्रकार की महिलाओं के साथ भी होंगे जिन्हें आप चाहते हैं, जिस प्रकार के रिश्ते आप उनसे रखना चाहते हैं। चैप्टर सिक्स, आकर्षण की चार चरणीय प्रणाली कैसे लागू करें? विकास की कुंजी हमारी जागरूकता में केवल चेतना के उच्च आयामों का परिचय है। लाओ ज़ू। प्रलोभन सिखाना शुरू करने से पहले मैंने मार्शल आर्ट का अध्ययन किया था। मेरे शिक्षक अद्भुत थे। एक ऐसा व्यक्ति जो मार्शल आर्ट के किसी भी स्कूल में जा सकता था, उन्हें चलते हुए देख सकता था और उनकी तकनीकों को खुद पर लागू कर सकता था। वह इस बात को लेकर कभी शर्मिंदा नहीं थे कि उन्होंने यह कैसे किया। कुंजी दो विशेष शब्दों की उनकी समझ में थी। दो शब्दों को बार बार सुनने और उनका अर्थ समझने से मेरे जीवन में महत्वपूर्ण बदलाव आया। यहाँ दो शब्द हैं, सिद्धांत और दूसरा तकनीक। ये दो शब्द इतने महत्वपूर्ण क्यों हैं? ठीक है, यदि आप किसी कला को सीखने के संदर्भ में उनके महत्व और अर्थ को समझते हैं तो वे किसी भी चीज़ को सीखना बहुत आसान बना देते हैं। एक सिद्धांत सार्वभौमिक है। इसका मतलब है कि आकर्षण और प्रलोभन का सिद्धांत सच है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन आकर्षित और कौन आकर्षित कर रहा है या आप किस क्षेत्र में खेल रहे हैं, व्यवसाय, राजनीति या रोमांस। उदाहरण के लिए, यदि बातचीत शुरू करने का सिद्धांत व्यक्ति या समूह को सहज बनाना है तो यह सच है। चाहे आप एक महिला हो जो किसी पुरुष को आकर्षित कर रही हो या एक पुरुष जो किसी महिला को आकर्षित कर रहा हो। इसमें वास्तविक रोमांटिक प्रलोभन, व्यापारिक प्रलोभन और राजनीतिक प्रलोभन शामिल हैं। सिद्धांत हमेशा एक ही रहता है, हालाँकि तकनीकें स्थिति दर स्थिति भिन्न होती हैं। मार्शल आर्ट में ऐसा कोई एक मुक्का नहीं है जो सभी लड़ाइयों में जीत हासिल कर सके। प्रलोभन में हर किसी से दोस्ती करने या अपने सपनों की महिला को बिस्तर पर लाने की कोई एक तकनीक नहीं है। तकनीकें अपने संबंधित सिद्धांतों की अभिव्यक्ति हैं और विशिष्ट समय और स्थानों के लिए उपयोग की जाती हैं।
मार्शल आर्ट और प्रलोभन में कुंजी एक ही है। आप अंतर्निहित सिद्धांतों की बेहतर समझ हासिल करने के लिए तकनीकों का अभ्यास करते हैं। इसका मतलब है कि यदि आप आकर्षण और प्रलोभन सीखना चाहते हैं तो तकनीकों का अभ्यास करें, लेकिन सिद्धांतों को हमेशा ध्यान में रखें। आप बौद्धिक रूप से सिद्धांत को समझ सकते हैं, लेकिन यह सिद्धांत का अनुभव करने जैसा नहीं है। तकनीकें आपको अनुभव के माध्यम से सिद्धांतों को सीखने में मदद करती हैं, इसलिए आप उनका अभ्यास करें। इसलिए बाद में जब मैं आपको बातचीत शुरू करने के बारे में सिखाऊँगा तो मैं आपको सिद्धांत और फिर कुछ तकनीकें सिखाऊँगा। इस पुस्तक में ऑनलाइन में जो तकनीकें मैं पेश करता हूँ, वे विशेष परिस्थितियों के लिए अचूक हैं। इनका पूरी तरीके से परीक्षण किया गया है और ये आपके अभ्यास के लिए बहुत अच्छे हैं। आकर्षण और प्रलोभन तकनीकों का अभ्यास कैसे करें? आकर्षण और प्रलोभन किसी भी अन्य कौशल की तरह एक कौशल सेट है, जिसका अर्थ है कि इसके लिए अभ्यास की आवश्यकता होती है। इस पुस्तक में आपके लिए कौशल सीखने के लिए सभी पाठ हैं, लेकिन आपको इसके लिए अभ्यास की आवश्यकता होगी। इस पुस्तक में आपके लिए कौशल सीखने के लिए सभी पाठ दिए हैं, लेकिन आपको इसका अभ्यास करने के लिए समय देना होगा। अनुदेशात्मक वीडियो देखें। आपको प्रत्येक अध्याय के अंत में एक लिंक मिलेगा। यदि आप देखना चाहते हैं कि अभ्यास का एक अच्छा सप्ताह कैसा होता है तो मेरे पास आपके लिए अभ्यास कार्यक्रम भी है। अभ्यास के लिए नियमित घंटों की योजना बनाएँ। वर्षों से मैं अभ्यास के बारे में यही बात सुन रहा हूँ। यही सब नया काम करने से मुझे अपने दोस्तों के बीच अजीब महसूस होता है। यहाँ एक सुझाव है, अपने दोस्तों के आसपास अभ्यास ना करें। इसे इस तरह सोचें, जब आप किसी खेल अभ्यास के लिए जाते हैं तो आप अपने उन सभी दोस्तों को अपने साथ अभ्यास करने के लिए नहीं लाते हैं जिनकी खेल में रुचि नहीं है। यदि वे वहाँ होते तो यह अजीब होता और संभवतः उनके पास अच्छा समय नहीं होता। आपको इस कला के बारे में किसी अन्य कला के अभ्यास की तरह ही सोचना होगा। केवल उन अन्य लोगों के साथ अभ्यास करें जो इस कला को सीखने में रुचि रखते हैं। यदि किसी और की रुचि नहीं है तो स्वयं अभ्यास करें। पाँच चीज़ें।
जो एक नया छात्र अपनी प्रलोभन शिक्षा की तैयारी के लिए कर सकता है। मुझे लगता है कि यदि आप इसे पढ़ रहे हैं तो आप कला के रूप में बहुत सारी ऊर्जा लगाने के लिए तैयार हैं। यह बहुत अच्छा है। यहाँ नए छात्रों के लिए कुछ विचार दिए गए हैं जो आपके शुरू करने से पहले आपकी मदद करेंगे। पहला, अलग से समय निर्धारित करें। यह किसी भी नौसिखिए के लिए सबसे महत्वपूर्ण कदम होगा। एक कैलेंडर पर समय अलग रखें जिसके बारे में आप जानते हैं कि इसका उपयोग पूरी तरह से आज जो भी सामग्री सीख रहे हैं उसका अभ्यास करने के लिए किया जाएगा। मेरा सुझाव है कम से कम सप्ताह में एक दिन तीन घंटे बार और क्लबों में अभ्यास करने वाले लोगों के लिए इसे बिल्कुल ठंडे दिमाग से करें। दूसरा, अभ्यास सामग्री। अपनी पसंद की सामग्री ढूंढें और उसका अभ्यास करें। प्रारंभिक चरण में यह महत्वपूर्ण है। आपको काम करने के लिए कुछ ठोस चाहिए। ऐसे लोगों के साथ सेट पर ना पहुंचें जो वही पुराना काम कर रहे हैं जो आप हमेशा करते आए हैं। मैं शुरू करने के लिए कश्मीरी स्वेटर या ड्रंक आई लव यू जैसी ओपिनियन ओपनर को सुझाव देता हूँ। कुछ नया अभ्यास करें, कुछ ऐसा जो आपको आपके आराम क्षेत्र से बाहर ले जाए। जैसा कि हमारे कोच जॉनी क्रूज कहते हैं, असहज हो जाओ। यदि आपको प्रोत्साहन की आवश्यकता है तो आप इसे दो तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले फ्राई के साथ बाहर जाना है। अंत में उसे 200 डॉलर का बिल दें और उसे आपके द्वारा किए गए प्रत्येक दृष्टिकोण के लिए 20 डॉलर लौटाने के लिए कहें। दूसरा है बूट कैंप लेना। मैं स्टाइल लाइफ बूट कैंप का सुझाव देता हूँ, क्योंकि मैं स्टाइल लाइफ के लिए पढ़ाता हूँ और क्योंकि हमारे बूट कैंप अद्भुत होते हैं। मेरे कई छात्र विंगमैन के रूप में बाहर जाना और जोड़े में अभ्यास करना पसंद करते हैं। किसी मित्र का आसपास रहना मज़ेदार और मददगार हो सकता है। यहाँ बताया गया है कि आप किसी मित्र के साथ अभ्यास का अधिकतम लाभ कैसे उठा सकते हैं। अपना अभ्यास चुनें। तय करें कि आप क्या अभ्यास करने जा रहे हैं। यह कुछ विशिष्ट होना चाहिए, जैसे ओपनर या रूटीन। बाहर जाने से पहले सुनिश्चित करें कि आप दोनों जानते हैं कि आप क्या काम करने जा रहे हैं और एक योजना बनाएं। अपनी सामग्री जानें। बाहर जाने से पहले सुनिश्चित करें कि आप समझते हैं कि आप किस प्रकार की दिनचर्या, शुरुआती बातें और कहानियाँ बताना पसंद करते हैं।
अपनी साथी को बताएँ कि आप अपने अभ्यास में कहाँ हैं। क्या आप खोलने पर काम कर रहे हैं? क्या आप सीडिंग तिथियों पर काम कर रहे हैं? क्या आप मूल्य निर्माण पर काम कर रहे हैं? आपको और आपके मित्र को यह स्पष्ट होना चाहिए कि आप क्या जानते हैं और आप क्या अभ्यास कर रहे हैं। इनाम प्रेरणा। जब आप किसी दोस्त के साथ बाहर हों तो यह आपको प्रेरित करने में मदद करने की एक तकनीक है। अपने मित्र को सौ डॉलर दें और आपके प्रत्येक प्रयास के लिए वह आपको बीस डॉलर वापस देगा। मान लीजिए कि आपके पास लोगों के पाँच समूह या व्यक्तिगत महिलाओं से संपर्क करने के लिए तीन घंटे हैं तो यह शेष पैसा रख लेता है। दृष्टिकोण बनाते समय एक व्यक्ति को ऊपर चलना चाहिए और फिर पहले व्यक्ति द्वारा बातचीत शुरू करने के बाद विंग को उसका अनुसरण करना चाहिए। दो लोगों के एक साथ समूह में आने से यह और अधिक स्पष्ट हो जाता है कि आप उन पर प्रहार करने के लिए वहाँ हैं और हमारा लक्ष्य सूक्ष्म होना है, इसलिए अकेले चलें। जब आप शुरुआत से बातचीत की ओर आगे बढ़ें तो अपने मित्र से संपर्क करें। गुप्त कोड। कभी-कभी आप बिना कुछ कहे अपने विंगमैन से संवाद करना चाहेंगे। वैसे कई महिलाएँ गर्ल नाइट आउट पर अपने दोस्तों के साथ कोड में संवाद करने में माहिर होती हैं। मैं एक कोड बनाने का सुझाव देता हूँ जिसका उपयोग आप सरल संदेशों को संप्रेषित करने के लिए कर सकते हैं। यहाँ एक कोड का उदाहरण दिया गया है जिसका उपयोग मैंने अपने मित्र के पास आने पर किया था। अगर मैं अपने मित्र के पास आने पर एक उंगली से इंगित करता हूँ तो इसका मतलब है कि वह वही महिला है जिसमें मेरी रुचि है। इससे उसे मदद करते समय उससे दूर रहने की जानकारी मिलती है। अपने दोस्तों के साथ आराम बनाने के लिए यदि मैं दो उंगलियों से इंगित करता हूँ तो इसका मतलब कि मुझे उस महिला का नाम याद नहीं है। या तो जब आप घर पहुँचे या अगले दिन अपने दोस्त के साथ बैठें और विचार करें कि आपने क्या गलत किया और क्या सही किया। अपने संक्षिप्त सत्र के आधार पर अपने अगले अभ्यास सत्र की योजना बनाना शुरू करें।
अपने विंगमैन मित्र का सम्मान करें। कुछ लोग एक दूसरे को लगातार चिढ़ाना पसंद करते हैं। जब आप एक साथ घूम रहे हों तो यह बहुत अच्छा है, लेकिन आकर्षण और प्रलोभन के लिए नहीं। जब आप और आपका मित्र एक समूह में एक साथ हों तो आपको हमेशा एक दूसरे का समर्थन करना चाहिए। कभी भी एक दूसरे को नीचे नहीं दिखाना चाहिए। इसके अलावा अन्य लोगों को अपने साथी को नीचा ना दिखाने दें। उसके लिए खड़े हों, उसके लिए खड़े हों और सुनिश्चित करें कि वह आपके लिए खड़ा हो। आप इसमें एक साथ हैं। आपके एक दिलचस्प व्यक्ति होने का सबसे शक्तिशाली प्रतीक यह है कि आपके आसपास दिलचस्प लोग हैं। ऐसे लोग जिनके साथ रहना न केवल मज़ेदार है, बल्कि वे लोग जो आपके जैसे ही दिलचस्प हैं। इसे चित्रित करें। आप किसी बार या क्लब में हैं और आप एक महिला के पास जाते हैं। आज रात आप विंग हैं, इसलिए आप अपने मित्र को परिचय दें और समूह से सबको बताएँ कि वह एक अद्भुत व्यक्ति है। तुमने उसे बस दिलचस्प बनाया, लेकिन तुमने अपने लिए कुछ नहीं किया, है ना? गलत। वास्तव में आपने खुद को पूरी तरह से एक सुपर कूल आदमी के रूप में स्थापित कर लिया है, क्योंकि आप किसी ऐसे व्यक्ति के प्रति सम्मान व्यक्त करते हैं जिसकी आप परवाह करते हैं। जब आप उस व्यक्ति को सामाजिक मूल्य दे रहे हैं जिसके लिए आप प्रयास कर रहे हैं, तो आप इस स्थिति में अपने लिए उच्च सामाजिक मूल्य भी बना रहे हैं। आखिरकार यदि आप इस पूरी तरह से अद्भुत व्यक्ति के साथ हैं तो यह आपको कितना अद्भुत बनाता है। बहुत भयानक। यह बात मूलतः जीवन में हर जगह लागू होती है। जब आप चाहे आप किसी बार या क्लब में हो या बस किसी व्यावसायिक सम्मेलन में लोगों से मिल रहे हों या किसी नए शहर में जाने के लिए नए दोस्त बनाने की कोशिश कर रहे हों, अगर आप ऐसे लोगों के आसपास हैं जो दिलचस्प हैं तो लोग यह मान लेंगे कि आप खुद भी दिलचस्प हैं। यदि आप दूसरों को आकर्षक, दिलचस्प लोगों के रूप में पेश करते हैं तो अन्य लोग जानना चाहेंगे कि आप अपनी टोपी के नीचे क्या छिपा रहे हैं। इसलिए इस अध्याय के निष्कर्ष के रूप में मैं चाहता हूँ कि आप एक विंगमैन को ढूंढें। पहले जो आप सीखना चाहते हैं उसे साझा करें और चर्चा करें और फिर बाहर जाएं। चलिए नेक्स्ट चैप्टर में मिलते हैं। चैप्टर सेवन, ओपनिंग लाइन को कैसे यूज़ करें।
आइए हम एक दूसरे से हमेशा मुस्कुराहट के साथ मिलें, क्योंकि मुस्कुराहट ही प्यार की शुरुआत है। मदर टेरेसा। वर्षों से मैंने एक लगातार शिकायत सुनी है जो छात्रों को मेरे पास लाती है। मुझमें अजनबियों से संपर्क करने का आत्मविश्वास नहीं है। सुंदर महिलाओं की तो बात ही छोड़ दें, क्योंकि मुझे नहीं पता कि क्या कहना है। मैं समझता हूँ, मेरे लिए भी यह सीखना कठिन था कि कैसे चलें और बिल्कुल अजनबियों से बात करें। ठंड को करीब लाने के लिए, हालाँकि इसे करने की आवश्यकता है, क्योंकि यही आपको वास्तविक विकल्प देगा। यह आपको यह कहने की क्षमता देगा, मैं उस व्यक्ति से बात करना चाहता हूँ, और फिर वास्तव में ऐसा करें। मेरे साथी प्रशिक्षकों में से एक ने मुझे, मैंने इस लड़की को मेट्रो में देखा था। वह बिल्कुल मेरे पास खड़ी थी। मैंने उसे देखा, यह जानते हुए कि मुझे आपके पास जाना होगा। यही कारण है कि मैं क्या यह सही कर रहा था। जिन लोगों से मैं बात करना चाहता था उनसे संपर्क करने के लिए मैंने उसे फिर से अपनी चाल चलने के लिए तैयार देखा, लेकिन मैं हिल नहीं सका। मेरे पैरों को ऐसा लग रहा था जैसे वे ज़मीन में दब गए हैं। मेरा दिल था तेज़ी से धड़क रहा था और मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे पास सुरंग दृष्टि है। मैं यह नहीं कर सका। अब अभ्यास के बाद वह उस तरह का लड़का बनने में कामयाब हो गया है जो आत्मविश्वास के साथ किसी से भी संपर्क कर सकता है, यहाँ तक कि उच्च क्षमता वाली महिलाओं से भी। उसने यह कैसे किया? खैर, वह एक वार्तालाप स्टार्टर का उपयोग करता है जिसे आमतौर पर ओपनर कहा जाता है। ओपनर एक स्क्रिप्टेड लाइन है जो बातचीत शुरू करने में मदद करती है और सबसे महत्वपूर्ण बात, व्यक्ति या समूह को आपके साथ बात करने में सहज बनाती है। इसके बारे में इस तरह सोचें, यदि कोई पूर्ण अजनबी आपके पास आए तो आप क्या सोचेंगे? वह मुझसे क्या चाहता है? मुझे उत्तर क्यों देना चाहिए? मुझे उससे कितनी देर तक बात करनी होगी?
यदि ये प्रश्न अनुत्तरित रह जाते हैं तो ये आपको असहज कर देंगे और संभवतः आप इन्हें अपने आसपास नहीं चाहेंगे। तो यहाँ सिद्धांत है, अजनबियों के साथ बातचीत शुरू करने के लिए आपको उन्हें अपने साथ बात करने में सहज बनाना होगा। क्यों? यदि आप जो कुछ भी कहते हैं या करते हैं वह असहज लगता है तो वे संभवतः जितनी तेज़ी से संभव हो पहाड़ियों की ओर भागेंगे। यही कारण है कि जब लड़के संपर्क करते हैं तो उन्हें अस्वीकार कर दिया जाता है, क्योंकि वे महिला और उसके दोस्तों को असहज कर देते हैं। बातचीत शुरू करने के पाँच सुनहरे नियम यहाँ दिए गए हैं। पहला, कुछ ऐसा कहें जो दिलचस्प हो। आपके मुँह से जो कुछ भी निकले वह जिज्ञासा पैदा करनी चाहिए। इसमें उनके दिमाग को हिलाने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके लिए समूह को बात करने के लिए प्रेरित करना ज़रूरी है। दूसरा, कुछ ऐसा कहें जिससे अधिक बातचीत हो। बातचीत को आगे बढ़ाना होगा। आमतौर पर एक बयान देने से अधिक बातचीत नहीं होती है, इसलिए एक प्रश्न का उपयोग करने का प्रयास करें, जैसे प्रश्न समय क्या हुआ है या बाथरूम कहाँ है, आमतौर पर काम नहीं करते, क्योंकि समूह आपसे केवल यह अपेक्षा करते हुए उत्तर देता है कि आप आगे बढ़ें। इसके अलावा वे दिलचस्प भी नहीं हैं। तीसरा, कुछ ऐसा कहें जिससे आपको आपके बारे में कुछ पता चले। जब आप किसी के साथ होते हैं, आप जो कुछ भी कहते और करते हैं वह आपके बारे में कुछ ना कुछ बताता है। ध्यान रखें कि जिस तरह से आप बातचीत शुरू करते हैं वह आपके बारे में कुछ कहता है। एक प्रारंभिक पंक्ति का उपयोग करके आप वास्तव में उन धारणाओं को नियंत्रित करना शुरू कर सकते हैं जो लोग आपके पास आने पर आपके बारे में बनाते हैं। इस बारे में सोचें कि आप जो बातें पूछ रहे हैं वे आपके बारे में क्या कहती हैं। चौथा, सुनिश्चित करें कि वे जानते हैं कि आप लंबे समय तक नहीं रह सकते। यह उल्टा लग सकता है, लेकिन जब आप पास आते हैं तो आपको हमेशा कुछ ऐसा करना चाहिए जिसका प्रभाव यह हो मैं लंबे समय तक नहीं रह सकता। इसका कारण यह है कि जब कोई अजनबी किसी व्यक्ति या समूह के पास जाता है तो उस व्यक्ति या समूह को चिंता का एक क्षण आता है जिससे वे असहज महसूस करते हैं, खासतौर पर अगर उन्हें लगता है कि नए व्यक्ति की बात टालने से वे फंस जाएंगे। इस चिंता को कम करने के लिए उन्हें तुरंत बताना ज़रूरी है कि आप जल्द ही जा रहे हैं। अब जाहिर है, हमने संपर्क किया क्योंकि हम बातचीत जारी रखना चाहते हैं। चिंता मत करो, आपको वास्तव में छोड़ना नहीं है। आपको बस इतना कहना है कि आप लंबे समय तक नहीं रह सकते। यदि आप उन्हें सहज बनाने में सक्षम हैं तो यह बात सामने नहीं लाएंगे कि आपने कहा था कि आपको जानना है। वास्तव में अब तक मैंने जितने भी दृष्टिकोण अपनाए हैं उनमें कभी किसी ने इसे सामने नहीं लाया। पांचवा, सुनिश्चित करें कि आप जो भी कह रहे हैं उसके लिए उन्हें एक कारण दें। आप ऐसा नहीं दिखाना चाहेंगे जैसे कि आप बाजार अनुसंधान या किसी प्रकार का सर्वेक्षण कर रहे हैं, इसलिए आप जो भी कहने जा रहे हैं उसे हमेशा कहने का एक कारण दें। आप इन कारणों के उदाहरण इस पुस्तक में और वेबसाइट पर देखेंगे। बातचीत शुरू करने का अभ्यास कैसे करें। अब जब आपके पास सुनहरे नियम हैं तो शब्दों को सीखने का समय आ गया है। लेकिन इससे पहले कि मैं शुरुआती शब्दों पर पहुंचूं, मैं आपको उनका अभ्यास करने के लिए कुछ सुझाव देता हूं। पहला, याद रखें और अभ्यास करें। सुनिश्चित करें कि आप जानते हैं कि आप क्या चाहते हैं, कह रहे हैं। शब्दों में गड़बड़ी करोगे तो लोग भ्रमित हो जाएंगे। यदि वे भ्रमित हो गए तो वे आपको अस्वीकार कर देते हैं जिनके साथ वे असहज होते हैं। यदि आप ओपनर सीखते हैं तो इसे शब्द दर शब्द लिखें। यदि आप घर पर अभ्यास नहीं कर सकते हैं तो गाड़ी चलाते समय कार में ही अभ्यास करें। आप उस हिस्से को दोहराने में सक्षम होंगे जो उन्होंने नहीं सुने थे या जिसके बारे में वे भ्रमित थे। दूसरा, बाहर जाओ और अभ्यास करो। इन चीज़ों का अभ्यास करने में समय लगता है। इसका मतलब है कि आपको अभ्यास के लिए समय देना होगा। अगर यह पहली कोशिश में काम नहीं करता है तो मुझे ईमेल ना करें। यह एक मार्शल आर्ट कक्षा लेने, एक पंच सीखने जिसका आप एक बार अभ्यास करते हैं और फिर शिक्षक को कुछ ऐसा सिखाने के लिए दोषी ठहराने जैसा होगा जो काम नहीं आया। यह एक कौशल है और इसके लिए अभ्यास की आवश्यकता होती है।
तीसरा, बॉडी लैंग्वेज जोड़ें। यहाँ एक छोटा सा रहस्य है। अपने पैरों को उस व्यक्ति या समूह से दूर रखें जिसके साथ आप बातचीत शुरू कर रहे हैं। जब आप कहते हैं, मैं लंबे समय तक टिके नहीं रह सकता, यह अधिक प्रभावी होगा यदि आपकी शारीरिक भाषा आपके शब्दों के अनुरूप हो। जब लोग वास्तव में जल्दी में होते हैं या इधर-उधर रुकने की योजना नहीं बना रहे होते हैं, तो वे अपने शरीर को उसी दिशा की ओर रखते हैं जिस दिशा में वे जा रहे हैं। इसी तरह करें, अपने पैर दूर रखें। अब मेरे दो पसंदीदा ओपनरों पर ध्यान दें। Opener one, Kashmiri sweater opener. अरे, त्वरित प्रश्न पूछें, मुझे एक मिनट में उड़ान भरनी है। लेकिन मैं किसी चीज़ के बारे में आपकी सलाह लेना चाहता था। मुझे अपने दोस्त की मदद करनी है। अपनी बहन के जन्मदिन के लिए एक कश्मीरी स्वेटर चुनें। मैंने उससे उसका आकार जांचने को कहा था और वह सभी छोटे और मध्यम आकार के स्वेटर पहनती है। तो मेरा सवाल यह है, अगर किसी ने आपके लिए कोई उपहार खरीदा है तो क्या आप चाहेंगे कि वह थोड़ा बहुत छोटा हो या थोड़ा बहुत बड़ा हो? ओपनर दो, the drunk I love you opener. अरे, त्वरित प्रश्न, शायद आप इसमें कुछ मदद कर सकते हैं। क्या नशे में आई लव यू मायने रखता है? जैसे कि अगर कोई नशे में और कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, क्या वह माना जाएगा? मैं ये बात इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि मेरा एक दोस्त कुछ ही मिनटों में यहाँ आने वाला है और उसने मुझसे ऐसा पूछा जैसा मैं वास्तव में जवाब नहीं दे सका। यह एक तरह का रिश्ते का सवाल है। यह लड़की जिससे वह कॉलेज के दिनों में जुड़ा था, अंततः कल रात उससे खुलकर बोली और कहा कि वह उससे प्यार करती है। समस्या यह है कि वह नशे में थी और उसने तब भी कुछ भी नहीं बताया है। मुझे उसे क्या करने के लिए कहना चाहिए? आसानी से बातचीत शुरू करना सीखने में समय लगता है। इसे आसान बनाने या अपनी डिलीवरी को परिष्कृत करने के लिए आप कई युक्तियाँ और तकरीबें तरकीबें अपना सकते हैं। कई और शुरुआती लोगों के लिए ऑनलाइन बोनस परीक्षण अनुभाग देखें।
इस अध्याय के अंत में अपने खुद का ओपनर बनाना। एक बार जब आप ओपनर में से किसी एक का अभ्यास कर लेते हैं तो आप अपना खुद का ओपनर बनाने के विचार पर विचार करना शुरू कर सकते हैं, क्योंकि बातचीत शुरू करते समय आपका मुख्य लक्ष्य उस व्यक्ति को तैयार करना है। आपसे बात करने में सहज महसूस होता है। एक सलामी बल्लेबाज में इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कुछ तत्व शामिल होने चाहिए। सबसे पहले और सबसे महत्वपूर्ण, आपको उनके दिमाग में सवालों का जवाब देना होगा इससे पहले कि वे उन पर विचार करें। एक उचित चेतावनी, मुझे नहीं लगता कि नए छात्रों को सृजन करना चाहिए उनकी अपनी सामग्री। यह एक मार्शल आर्ट कक्षा में जाने और बस अपनी चालें बनाने का निर्णय लेने जैसा होगा, लेकिन मुझे पता है कि आप में से कई लोग प्रयास करने जा रहे हैं, इसलिए यहाँ कुछ दिशा निर्देश दिए गए हैं। <clears throat> पहला, वह मुझसे क्यों बात कर रहा है? सुनिश्चित करें कि आपके ओपनर के पास जड़ है। दूसरे शब्दों में, आप जो भी कह रहे हैं उसके पीछे आपके पास कोई कारण होना चाहिए। ऐसा हो सकता है कि आपको किसी स्वेटर का चयन करने या किसी रेस्टोरेंट में कोई नाम, कोई व्यंजन चुनने में सहायता की आवश्यकता हो। ऐसा हो सकता है कि आप किसी राय, उत्तर या सलाह की तलाश में हो और ऐसा लगे कि वह मदद कर सकती है। किसी भी तरह से दृष्टिकोण का कोई कारण होना चाहिए। दूसरा, वह कब आएगा? सुनिश्चित करें कि आपके सलामी बल्लेबाजों के पास समय की बाध्यता हो। इसका मतलब है कि उस व्यक्ति को यह बताना कि आप अधिक समय तक नहीं रह सकते। हो सकता है कि आपको हवाई जहाज़ पकड़ना हो, अपने दोस्तों के आसपास जाना हो, किसी मीटिंग पे जाना हो आदि। मुख्य बात यह है कि उस व्यक्ति को यह बताना कि आप लंबे समय तक उनसे चिपके नहीं रहेंगे। तीसरा, सुनिश्चित करें कि विषय दिलचस्प है। यह चर्चा के लिए एक स्प्रिंग बोर्ड के रूप में काम कर सकता है और इसे एक ऐसे प्रश्न के साथ समाप्त होना चाहिए जिससे अधिक बातचीत हो सके।
चौथा, क्या वह मुझ पर हमला कर रहा है? तारीफ से शुरुआत ना करें, इसे कामुक ना बनाएं या यह ना बताएं कि आप रुचि रखते हैं। सबसे पहले, आप वास्तव में उसे नहीं जानते, तो आप पहले से ही उसके रूप रंग से अधिक किसी चीज़ में रुचि कैसे ले सकते हैं? दूसरे, शुरुआत में ही अपनी रुचि का संकेत देना महिलाओं को असहज कर सकता है और यह खराब मोहक समय है। पांचवा, यदि आप अपना स्वयं का ओपनर बनाने जा रहे हैं तो इसका नियमित रूप से अभ्यास करें। आपको गड़बड़ियों पर काम करने की ज़रूरत है और आप उन सभी को अपने दिमाग में काम नहीं कर सकते। उन्हें फील्ड परीक्षण करने की ज़रूरत है। Chapter eight, the bridging technique. बात करते रहें। यदि आप हमेशा अपने हर काम पर सीमा लगाते हैं, शारीरिक या कुछ और, तो यह आपके काम और आपके जीवन में फैल जाएगा। कोई सीमा नहीं है, केवल पठार है और आपको वहाँ नहीं रहना चाहिए। आपको उनसे आगे जाना होगा। ब्रूस ली। आप सोच सकते हैं कि एक प्रलोभन कोच के रूप में मेरे सामने सबसे बड़ी समस्या लड़कों को सुंदर महिलाओं को डराने धमकाने के लिए तैयार करना था। लेकिन आप गलत होंगे। अब तक की सबसे बड़ी समस्या यह थी कि लोग अजनबियों के समूह से कुछ मिनट बात करने के बाद भाग ना जाएं। अधिकांश समय एक छात्र आगे बढ़ता है, खुलता है, बातचीत शुरू करता है, घबरा जाता है और समूह से बाहर निकल जाता है। जब मैं पूछूंगा कि छात्र क्यों चला गया, तो जवाब हमेशा यही होगा, मैं कहने के लिए और कुछ नहीं सोच सका। बात यह है, आपके पास कहने के लिए कुछ है। दरअसल आपके पास कहने के लिए बहुत सी बातें हैं। आप बस ठंडे हो रहे हैं क्योंकि आप संभवतः समूह के फैसले को लेकर चिंतित हैं या फिर अपने बारे में समूह की राय में ज़्यादा सोच रहे हैं। सलाह का पहला भाग, घबराएं नहीं। ऐसा अधिकांश छात्रों के साथ होता है और इसे ठीक करने का एक तरीका है। इसे ब्रिजिंग कहा जाता है। ब्रिज सर्व उद्देश्यीय संवहनात्मक लिंकिंग तकनीक। ब्रिज कोई भी प्रश्न या कोई अवलोकन हो सकता है।
ब्रिज बातचीत को आगे बढ़ाने और उस दिशा में ले जाने का एक तरीका है जिस दिशा में आप इसे ले जाना चाहते हैं। पहला पुल आमतौर पर खोलने के ठीक बाद होता है, ओपनिंग लाइन के बाद। आप कोई प्रश्न पूछें या कोई अवलोकन करें। प्रश्न या अवलोकन से मूल्य निर्माण का दिनचर्या या कहानी बननी चाहिए। यह तकनीक तब विकसित की गई थी जब मैं और एक साथी कोच मेरे पास कहने के लिए कुछ नहीं है घटना पर चर्चा कर रहे थे जो लगातार हमारे छात्रों को परेशान करती है। उस समय हमने मौके पर ही बातचीत को रणनीतिक रूप से विकसित करने की कोई तकनीक नहीं सिखाई। हम बैठे और इस बारे में सोचा कि बातचीत को आगे बढ़ाने वाली कौन सी चीज़ है। हमने दो बातें देखी। पहली, लोग प्रासंगिक टिप्पणियाँ करेंगे या दूसरा, लोग अचानक से प्रश्न पूछते हैं। यहाँ कुछ उदाहरण दिए गए हैं। तो काम कैसा चल रहा है? तुम्हारी पत्नी कैसी है? आप मुझे मेरे उस शिक्षक की याद दिलाते हैं। मुझे यहाँ का संगीत बहुत पसंद है। आप सभी एक दूसरे को कैसे जानते हैं? मुझे तुम्हारा हार बहुत पसंद है। हमारे द्वारा देखी गई प्रत्येक बातचीत में प्रत्येक व्यक्ति ने बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए प्रश्नों और टिप्पणियों का उपयोग किया। पर्याप्त प्रश्नों और टिप्पणियों को एक साथ रखें और आप आसानी से बातचीत की अवधि को अनंत तक बढ़ा सकते हैं। और जब हमने यह पैटर्न निकाला तो हमें तुरंत पता चल गया कि यह हमारा उत्तर था। हालाँकि प्रलोभक के रूप में हमें थोड़ा अधिक रणनीतिक बनना चाहते हैं। क्या हम ब्रिजिंग का उपयोग न केवल बातचीत को आगे बढ़ाने के लिए कर सकते हैं, बल्कि इसे वहाँ ले जाने के लिए भी कर सकते हैं जहाँ हम इसे ले जाना चाहते थे? बिल्कुल। मान लीजिए कि आप संगीत के बारे में बात करना चाहते हैं। आप कमरे में संगीत के बारे में अवलोकन कर सकते हैं। मान लीजिए कि आप काम के बारे में बात करना चाहते हैं। आप पूछ सकते हैं कि कोई व्यक्ति कहाँ काम करता है। मान लीजिए आप यात्रा के बारे में बात करना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं, क्या आप बहुत यात्रा करते हैं? इसे दूसरे तरीके से देखें। आप यह प्रश्न पूछ सकते हैं, आप सभी एक दूसरे को कैसे जानते हैं? इस प्रश्न के कुछ ही उत्तर हैं। हम साथ मिलकर काम करते हैं, हम संबंधित हैं, हम एक रोमांटिक रिश्ते में हैं, हम रूममेट हैं, हम एक साथ विद्यालय जाते हैं, हम दोस्त हैं।
इसे पहले से जानने के बाद मेरा सुझाव है कि काम, एक भाई बहन या उसके अभाव, एक रोमांटिक रिश्ते, एक रूममेट, स्कूल और एक करीबी दोस्त के बारे में एक कहानी तैयार रखें। इस तरह आपको चाहे जो भी उत्तर मिले, आप एक कदम आगे हैं और चीज़ों को आगे बढ़ाने के लिए तैयार हैं। फ़िलहाल ये देखना महत्वपूर्ण है कि एक पुल बातचीत को आगे बढ़ा सकता है। बाद में हम इस बात पर चर्चा करेंगे कि पहचान की कहानी या ज्ञान आधारित पहचान की कहानी। आप प्रश्न पूछने और अवलोकन करने में जितना बेहतर हो जाएंगे, आपकी कहानियों के लिए आपके प्रलोभन में स्थान ढूंढना उतना ही आसान हो जाएगा। आप इस अध्याय के अंत में दिए गए निर्देशों का पालन करके the ring finger routine, the best friends test और आइडेंटिटी स्टोरी टेलिंग के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यदि आप संगीतकार हैं और संगीत के बारे में बात करना चाहते हैं तो कार्यस्थल में संगीत के बारे में अवलोकन करें। यदि आप नौकरी से प्यार करते हैं और काम से संबंधित किसी की कहानी के बारे में बात करना चाहते हैं तो पूछें कि आप सभी एक साथ काम करते हैं। उनके उत्तर प्राप्त करें और अपनी कहानी बताएं। उन लोगों के लिए जो ऐसा महसूस करते हैं कि उनके पास कहने के लिए हमेशा चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, जब आप उस मानसिक अवरोध से टकराते हैं तो एक पुल का उपयोग करने का प्रयास करें, कोई अवलोकन करें या कोई प्रश्न पूछें, फिर देखें कि बातचीत कहाँ तक जाती है। चैप्टर नाइन, आकर्षण पैदा करने और कमरे में सबसे दिलचस्प व्यक्ति बनने की तीन कुंजी। सफल व्यक्ति बनने का प्रयास ना करें, बल्कि मूल्यवान व्यक्ति बनने का प्रयास करें। एल्बर्ट आइंस्टाइन। मैं आपको कमरे में सबसे आकर्षक और दिलचस्प आदमी बनने के तीन चरण सिखाने जा रहा हूँ। यह महत्वपूर्ण है कि आप उनमें से प्रत्येक को याद रखें। वह चीट शीट डाउनलोड करें जो मैं आपको इस अध्याय के अंत में दूंगा। सामाजिक मूल्य क्या है और इसके निर्माण का क्या अर्थ है? सामाजिक मूल्य आपके रूप रंग, आपकी प्रतिष्ठा, आप क्या करते हैं और किसी सामाजिक स्थिति में आप क्या कहते हैं का एक संयोजन है। इसका मतलब है कि यदि आप अच्छे दिखने वाले, प्रसिद्ध और आकर्षक हैं तो आपके कमरे का बहुत महत्व होगा। सही? बिल्कुल। यह करता है।
हालांकि सिर्फ इसलिए कि वह एक कमरे में आकर्षक हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वे अगले कमरे में भी हैं, क्योंकि सामाजिक मूल्य शाश्वत है। यदि जिन लोगों के साथ आप बातचीत कर रहे हैं वे सोचते हैं कि आप बदसूरत हैं, तो आपको अच्छे दिखने का कोई सामाजिक मूल्य नहीं मिलता है। यदि जिन लोगों से आप बात कर रहे हैं वे नहीं जानते कि आप प्रसिद्ध हैं, तो आपको प्रसिद्ध होने का कोई मूल्य नहीं मिलता। एक व्यक्ति के लिए जो आकर्षक है वह दूसरे के लिए अनाकर्षक हो सकता है। आपका मूल्य बातचीत से बातचीत में बदलता रहता है और आपके प्रत्येक गुण का मूल्य उन लोगों या व्यक्ति पर आधारित होता है जिनके साथ आप बात कर रहे हैं। यह आपके द्वारा बताई जा रही पहचान के बारे में उनके दृष्टिकोण पर आधारित है। महान प्रलोभकों को स्वयं को दूसरों की नज़रों से देखना सीखना चाहिए। इससे उन्हें किसी व्यक्ति या समूह के साथ मूल्य निर्माण के सबसे कुशल और प्रभावी तरीके की गणना करने में मदद मिलती है। हम मूल्य निर्माण के तीन सक्रिय तरीकों के बारे में बात करने जा रहे हैं: दिनचर्या, पहचान कहानियाँ और सक्रिय उदासीनता। पुस्तक में बाद में हम मूल्य निर्माण के दो निष्क्रिय तरीकों पर चर्चा करेंगे। रूप और प्रतिष्ठा। दिखावट और प्रतिष्ठा निष्क्रिय है, जिसका अर्थ है आपको उन्हें काम पर लाने के लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। लोग तो सोचते हैं कि आप अच्छे दिखते हैं या नहीं। वे या तो जानते हैं कि आप कौन हैं और आपने क्या किया है, या वे नहीं जानते। इस कारण से हम सक्रिय पहलुओं पर ध्यान केंद्रित करने जा रहे हैं, वह सामग्री जिसमें महारत हासिल करने के लिए इन-फील्ड अभ्यास की आवश्यकता होती है। अभ्यास के प्रयोजनों के लिए हमेशा यह मान लें कि समूह या व्यक्ति शारीरिक रूप से आपकी ओर आकर्षित नहीं है और आपके बारे में कुछ भी नहीं जानता है। अगर बातचीत के दौरान आपको पता चलता है कि जिस लड़की में आप रुचि रखते हैं वे आपकी ओर आकर्षित है या उसने आपके बारे में सकारात्मक तरीके से सुना है, तो यह एक बोनस है। आप सामाजिक परिवेश में उच्च मूल्य कैसे बनाते हैं? आकर्षण और प्रलोभन का अध्ययन करने वाले अधिकांश पुरुषों के साथ मुझे जो सबसे बड़ी समस्या दिखती है वह यह है, पर्याप्त सामाजिक मूल्य बनाने से पहले वे जो चाहते हैं उसे पाने की कोशिश करते हैं।
आपका उच्च सामाजिक मूल्य बनाना सीखना चाहिए और आपको इसे बहुत अधिक बनाना सीखना चाहिए। सामाजिक मूल्य पैसे की तरह है। यदि आप एस्टन मार्टिन चाहते हैं तो आपको इसे खरीदने के लिए डेढ़ लाख डॉलर की आवश्यकता होगी। यदि आपके पास पैसा नहीं है तो आप बस विंडो शॉपिंग कर रहे हैं। इसी तरह यदि आपको पर्याप्त सामाजिक मूल्य नहीं है तो आपको उसका नंबर नहीं मिलेगा। आपकी तारीखें खराब हो जाएंगी और आपका प्रलोभन भी विफल हो जाएगा। जैसा कि कहा गया है, यहाँ तीन चरण हैं जिनका उपयोग आपको सक्रिय रूप से सामाजिक मूल्य बनाने के लिए करना होगा। पहली कुंजी, ज्ञान आधारित सामाजिक मूल्य जो आप जानते हैं उसके साथ सामाजिक मूल्य उत्पन्न करना। फिल्मों में खिलाड़ी को आमतौर पर एक ऐसे व्यक्ति के रूप में चित्रित किया जाता है, एक नौटंकी। उसके पास कुछ तरकीबें या खेल हैं जिनका उपयोग वह मिलने वाली महिलाओं को आकर्षित करने और लुभाने के लिए करता है। हालांकि तरकीबें और हथकड़े आपको प्यार नहीं दिलाएंगे, वे आपको प्रलोभन में मूल्य जोड़ने में मदद करेंगे। वह पहेली का एक हिस्सा है। यदि आप कमरे में सबसे दिलचस्प व्यक्ति बनना चाहते हैं तो आपको कुछ दिनचर्या याद रखनी चाहिए। जादू के टोटके, बार कांस, मनोविज्ञान खेल या कोल्ड रीडिंग, ताकि माहौल को जीवंत बनाया जा सके। जितनी अधिक मनोरंजक दिनचर्या आप जानते हैं और प्रदर्शन कर सकते हैं, आप उतने ही दिलचस्प और मज़ेदार होंगे। ज्ञान आधारित खेल और दिनचर्या आपके सामाजिक मूल्य बनाने का एकमात्र तरीका नहीं है, लेकिन वे सही समय के साथ काम आ सकते हैं। कुंजी दो, बुद्धि आधारित सामाजिक मूल्य, अपनी जीवन कहानी के साथ सामाजिक मूल्य उत्पन्न करना। यह आपके सामाजिक मूल्य निर्माण की आधारशिला बनने जा रहा है। बुद्धि आधारित मूल्य निर्माण दुनिया के प्रति आपके दृष्टिकोण पर निर्भर करता है। एक मिनट रुकिए, आप सोच सकते हैं, मेरा जीवन उतना रोमांचक नहीं रहा। यदि मेरे पास ऐसी कोई कहानी नहीं है जो लोगों के समूह को प्रभावित कर सके तो क्या होगा? चिंता मत करो, आपको अच्छी तरह से यात्रा करने, एक रोमांचक।
ज्ञान आधारित खेल और दिनचर्या आपके सामाजिक मूल्य बनाने का एकमात्र तरीका नहीं है, लेकिन वह समय के साथ काम आ सकते हैं। दूसरी कुंजी है बुद्धि आधारित सामाजिक मूल्य, यानी अपनी जीवन कहानी के साथ सामाजिक मूल्य उत्पन्न करना। यह आपको सामाजिक मूल्य निर्माण के आधारशिला बनने जा रही है। बुद्धि आधारित मूल्य निर्माण दुनिया के आपके दृष्टिकोण पर निर्भर करता है। एक मिनट रुकिए, आप सोच सकते हैं, मेरा जीवन उतना रोमांचक नहीं रहा यदि मेरे पास कोई ऐसी कहानी नहीं है जो लोगों के लिए समूह में प्रभावित उन्हें कर सके। तो एक रोमांचक साहसिक जीवन या उच्च भुगतान वाली नौकरी की आवश्यकता नहीं है। मुझे गलत मत समझो, यह निश्चित रूप से मदद करता है, लेकिन यह आवश्यक नहीं है। अपनी जीवन कहानी के साथ मूल्य उत्पन्न करना वास्तविकता की अपने दृष्टिकोण को साझा करने के बारे में है। डींगे हाँकना नहीं, यह उन पाठों के बारे में अपने जीवन के बारे में सीखना है। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर देकर प्रारंभ करें। आप कहाँ थे? उदाहरण, जब मैं पहली बार मार्शल आर्ट सीखने के लिए इंडोनेशियन पहुँचा तो अपने जीवन के बारे में क्या सबक सीखा? उदाहरण, पशु आश्रय स्थल में मेरी पहली नौकरी ने मुझे दिखाया कि एक बच्चे के लिए जानवर कितने महत्वपूर्ण हो सकते हैं। किन घटनाओं ने आपके जीवन को आकार दिया है? उदाहरण, जिस क्षण मैंने पहली बार मेटालिका गाना सुना, मुझे पता था कि मुझे गिटार बजाना शुरू करना होगा। आपके क्या शौक हैं? उदाहरण, मैं एनिमे देखते हुए बड़ा हुआ हूँ और हमेशा एक निंजा की तरह चलने में सक्षम होना चाहता था, इसलिए कुछ महीने पहले मैंने पार्कोर कक्षाएँ शुरू करी, पार्कर क्लासेस। आपकी प्राथमिकताएँ क्या हैं? उदाहरण, मेरा पसंदीदा भोजन पास्ता है क्योंकि मेरी दादी इसे हमेशा हमारे लिए रविवार को बनाती थी। आपको उन उत्तरों को लेना होगा और उनका उपयोग पहचान कहानियाँ बनाने के लिए करना होगा। आइडेंटिटी स्टोरी टेलिंग बुनियादी कहानी कहने के सीखने और आप जो हैं उसे व्यक्त करने का तरीका खोजने की एक तकनीक है। आप अपनी प्राथमिकताओं और अनुभव पर नज़र डालेंगे और उनके बारे में आकर्षक तरीके से बात करना सीखेंगे, जो आपको अपने दर्शकों के लिए अधिक आकर्षक बनाएगा।
ये कहानियाँ अन्य लोगों को यह बताने के प्रभावी तरीके हैं कि आप कौन हैं, आपकी पहचान क्या है। तीसरी कुंजी, सक्रिय उदासीनता। क्या कभी किसी ने आपसे कहा है किसी महिला को पकड़ने का सबसे अच्छा तरीका एक बेवकूफ़ बनना है, या कि महिलाओं को बुरे लड़के पसंद होते हैं, या कि अच्छे लोग अंतिम स्थान पर रहते हैं? क्या आपने कभी सोचा है कि बुरा होना आकर्षक क्यों हो सकता है? यह एक बहुत ही सरल मनोवैज्ञानिक ट्रिगर है। लोग, महिलाएँ और पुरुष वह चाहते हैं जो उनके पास नहीं है। यह कमी है और यह चुनौती है। यह आशा है कि जो दिखता है उससे कहीं अधिक है। प्रलोभन का मतलब झटका देना नहीं है। झटके आकर्षक नहीं होते। उनका रवैया स्थायी भावनात्मक बाधाएँ पैदा करता है। दूसरी ओर, अच्छा लड़का कोई बाधा नहीं डालता, कोई चुनौती नहीं है, और वह ज़रूरतमंद के रूप में सामने आता है, और यह उतना ही आकर्षक भी है। आप बीच का रास्ता तलाश रहे हैं। आप मतलबी और आक्रामक होकर स्थायी अवरोध पैदा नहीं कर सकते, लेकिन आकर्षण पैदा करने के लिए कुछ तनाव होना चाहिए। सक्रिय वैराग्य का अध्ययन करने से यह मध्य मार्ग प्राप्त होता है। यह कैसे काम करता है, यह सीखने के बारे में है कि अस्थायी बाधा कैसे पैदा की जाए जिसे आप मिलकर दूर कर सकते हैं। हर कोई ऐसी चीज़ें चाहता है जो पहुँच से बाहर हैं, और प्रलोभन उन इच्छाओं पर आधारित है जो अधूरी लालसाओं, असुरक्षाओं और सपनों को उत्पन्न होती है। यदि आप कुछ चाहते हैं तो कुछ और छूटना ज़रूरी है। यह सच है चाहे आप प्रलोभन के बारे में जानते हों या नहीं। आप, हम सब किसी न किसी रूप में अपने टूटे हुए दिल के हार के लापता आधे हिस्से की तलाश कर रहे हैं। सक्रिय वैराग्य स्वयं को वह चीज़ बनाकर आकर्षण करना उत्पन्न करने में सहायता करता है जिसकी उन्हें कमी है, वह चीज़ जो दूसरे व्यक्ति को वह देगी जो उन्हें अपनी असुरक्षा, लालसा या सपने को पूरा करने के लिए चाहिए। यह सामाजिक मूल्य निर्माण का सबसे प्रतिकूल हिस्सा है, क्योंकि इसका मतलब है कि आप यह प्रदर्शित कर रहे हैं कि आपको रुचि जगाने के प्रयास में कोई दिलचस्पी नहीं है।
सक्रिय उदासीनता दिखाने के लाखों तरीके हैं, लेकिन समग्र लक्ष्य भावनात्मक उछाल पैदा करना है। हर प्रलोभन एक कहानी है। मुझे मुझ पर विश्वास नहीं है। अपने परिचित किसी भी व्यक्ति से यह बताने के लिए पूछें कि वे अपने पति, प्रेमी या प्रेमिका से कैसे मिले, और आप अनिवार्य रूप से एक कहानी ही सुनेंगे। उस कहानी में भावनात्मक उतार चढ़ाव होंगे। सभी अच्छी कहानियों में भावनात्मक तीव्रता होती है। लगभग हर रोमांटिक कॉमेडी में एक लड़का एक लड़की से मिलता है और कुछ कारण है कि वे एक साथ नहीं रह सकते हैं, और जैसे जैसे फिल्म आगे बढ़ती है वे इस बाधा को दूर करना और प्यार पाना सीखते हैं। यदि वह बाधा नहीं होती तो कहानी उबाऊ होती है। किसी कहानी को याद रखने और उसका आनंद लेने में मदद के लिए हमें भावनात्मक उतार चढ़ाव की आवश्यकता होती है। एक महान प्रलोभक जीवन को वास्तव में एक महान कहानी बना सकते हैं। इसका मतलब है कि जब आप सक्रिय उदासीनता प्रदर्शित करते हैं और उन भावनात्मक उतार चढ़ाव को जोड़ते हैं तो आप इस कहानी को आप दोनों के लिए मज़ेदार और रोमांचक बनाते हैं। अगले कुछ अध्यायों में मैं इन तीन चरणों पर गहराई से विचार करूँगा। आप दिनचर्या, पहचान की कहानियाँ बनाने की विधि और सक्रिय वैराग्य का अभ्यास शुरू करने के तरीके सीखेंगे। कुछ नोट्स लेने के लिए तैयार हो जाएं और यदि आपके पास अपना कंप्यूटर है तो यह भी अच्छा होगा। तकनीकों और दिनचर्या के अधिक उदाहरणों के लिए प्रत्येक अध्याय के अंत में वेबसाइट पर जाएं। धन्यवाद। एक ही प्रजाति लेकिन अलग अलग दुनिया। पुरुष और महिलाएं अलग अलग हैं, बेहतर या बदतर नहीं, अलग। उनमें केवल एक ही समानता है कि वे एक प्रजाति के हैं। वे अलग अलग दुनिया में अलग अलग मूल्यों के साथ और बिल्कुल अलग अलग नियमों के अनुसार रहते हैं। यह बात हर कोई जानता है, लेकिन बहुत कम लोग, विशेषकर पुरुष, इसे स्वीकार करने को तैयार होते हैं। हालांकि सच्चाई निश्चित रूप से सामने है। सबूत देखिए, पश्चिमी देशों में लगभग 50 प्रतिशत विवाह तलाक में समाप्त होते हैं और अधिकांश गंभीर रिश्ते दीर्घकालिक नहीं बन पाते। हर संस्कृति, पंथ और रंग के पुरुष और महिलाएं अपने सहयोगियों की राय, व्यवहार, दृष्टिकोण और विश्वासों पर लगातार बहस करते हैं।
कुछ बातें स्पष्ट हैं। जब कोई आदमी शौचालय जाता है तो वह आमतौर पर केवल एक कारण और एक ही कारण से जाते हैं। महिलाएँ शौचालयों का उपयोग सामाजिक लाउंज और चिकित्सा कक्ष के रूप में करती हैं। जो महिलाएँ अजनबी बनकर शौचालय जाती हैं, वे सबसे अच्छी दोस्त और आजीवन दोस्त बन जाती हैं। लेकिन हर किसी को तुरंत उस आदमी पर संदेह होगा जिसने चिल्लाकर कहा, अरे फ्रैंक, मैं शौचालय जा रहा हूँ, तुम मेरे साथ आना चाहोगे? पुरुष टीवी रिमोट कंट्रोल पर हावी होते हैं और चैनलों को देखते हैं। महिलाओं को विज्ञापन में कोई आपत्ति नहीं है। दबाव में पुरुष शराब पीते हैं और दूसरे देशों पर आक्रमण करते हैं। महिलाएँ चॉकलेट खाती हैं और खरीदारी करने में जाती हैं। महिलाएँ असंवेदनशील, लापरवाह, ना सुनने वाले, गर्मजोशी से भरे और दयालु ना होने, बात ना करने, पर्याप्त प्यार ना देने, रिश्तों के प्रति प्रतिबद्ध ना होने, प्यार करने के बजाय यौन संबंध बनाने की इच्छा रखने, तापमान कम करने और घर छोड़ने के लिए पुरुषों की आलोचना करती हैं। टॉयलेट सीट ऊपर। पुरुष महिलाओं की ड्राइविंग के बारे में आलोचना करते हैं। सड़क निर्देशिका नहीं पढ़ पाने के लिए, नक्शों को उल्टा देखने के लिए, दीक्षा की दिशा की समझ की कमी के लिए, मुद्दे पर आए बिना बहुत अधिक बात करने के लिए, अक्सर सेक्स शुरू करने के लिए, गलतियाँ करने के लिए, तापमान ऊपर करने के लिए और टॉयलेट सीट नीचे छोड़ने के लिए। पुरुषों को कभी एक जोड़ी मोजे नहीं मिल पाते, लेकिन उनकी सीढ़ी वर्णमाला क्रम में होती है। महिलाएँ हमेशा कार की गुम हुई चाबियों का सेट ढूंढ सकती हैं, लेकिन अपने गंतव्य तक पहुँचने का सबसे सीधा रास्ता शायद ही कभी ढूंढ पाए। पुरुष सोचते हैं कि वे सबसे समझदार सेक्स हैं, महिलाएँ जानती हैं कि वे हैं। टॉयलेट पेपर का एक रोल बदलने में कितने आदमी लगते हैं, यह अज्ञात है, ऐसा कभी नहीं हुआ। जिस तरह से एक महिला लोगों से भरे कमरे में जा सकती है और हर किसी पर तुरंत टिप्पणी कर सकती है, उसे देखकर पुरुष आश्चर्यचकित हो जाते हैं। महिलाएँ विश्वास नहीं कर सकती कि पुरुष इतने अवज्ञाकारी कैसे होते हैं।
पुरुष आश्चर्यचकित हैं कि कैसे एक महिला कार के डैशबोर्ड पर लाल चमकती तेल की रोशनी नहीं देख सकती, लेकिन 50 मीटर दूर एक अंधेरे कोने में एक गंदा मोज़ा देख सकती है। महिलाएँ उन पुरुषों से हतप्रभ रह जाती हैं जो रियर व्यू मिरर का उपयोग करके लगातार एक तंग जगह पर समानांतर रूप से कार पार्क कर सकते हैं, लेकिन कभी भी जी स्पॉट नहीं ढूंढ सकते। यदि कोई महिला गाड़ी चला रही है और खो जाती है तो वह रुकेगी और दिशा निर्देश मांगेगी। एक आदमी के लिए यह कमज़ोरी की निशानी है। वह घंटों तक गोल घेरे में गाड़ी चलाएगा। मुझे वहाँ पहुँचने का एक नया रास्ता मिल गया है, या मैं सामान्य क्षेत्र में हूँ और अरे, मैं उस पेट्रोल स्टेशन को पहचानता हूँ। जैसी बातें बुदबुदाते हुए अलग-अलग काम करेगा। विशिष्टताएँ पुरुष और महिलाएँ अलग-अलग तरीके से विकसित हुए हैं और क्योंकि उन्हें ऐसा करना ही था। पुरुष शिकार करते थे, महिलाएँ एकत्रित होती थी। पुरुषों ने रक्षा की, महिलाओं ने पोषण किया। परिणाम स्वरूप उनके शरीर और मस्तिष्क बिल्कुल अलग-अलग तरीकों से विकसित हुए। जैसे-जैसे उनके शरीर उनके विशिष्ट कार्यों के अनुकूल होने के लिए शारीरिक रूप से बदलते गए, वैसे-वैसे उनके दिमाग भी बदलते गए। पुरुष अधिकांश महिलाओं की तुलना में लंबे और शारीरिक रूप से बदलते गए, वैसे-वैसे उनके दिमाग भी बदलते गए। पुरुष अधिकांश महिलाओं की तुलना में लंबे और मज़बूत हो गए, जबकि उनका दिमाग उनके कार्यों के अनुरूप विकसित हुआ। महिलाएँ ज़्यादातर पुरुषों के काम करने से संतुष्ट थीं, क्योंकि वे गुफाओं में आग जलाती रहती थीं और उनका दिमाग जीवन में उनके कार्यों से निपटने के लिए विकसित होता था। लाखों वर्षों में पुरुष और महिलाओं की मस्तिष्क संरचनाएँ अलग-अलग तरीकों से बदलती रही। अब हम जानते हैं कि लिंग जानकारी को अलग-अलग तरीके से संशोधित करते हैं, वह अलग तरीके से सोचते हैं, वे अलग-अलग चीज़ों पर विश्वास करते हैं।
उनकी अलग अलग धारणाएँ, प्राथमिकताएँ और व्यवहार है, अन्यथा दिखावा करना। आपके पूरे जीवन में दिल के दर्द, भ्रम और मोहभंग का नुस्खा है। स्टीरियोटाइप तर्क 1980 के दशक के उत्तरार्ध से पुरुष और महिला के अंतर और पुरुष और महिला दोनों के मस्तिष्क के काम करने के तरीके पर शोध का विस्फोट हुआ है। पहली बार उन्नत कंप्यूटर ब्रेन स्कैनिंग उपकरण ने हमें मस्तिष्क को लाइव करते हुए अनुमति दी है और इसके साथ ही मानव मस्तिष्क के विशाल परिदृश्य में झांककर हम पुरुष और महिला के अंतर के बारे में कई सवालों के जवाब दिए हैं। इस पुस्तक में चर्चा किए गए शोध को वैज्ञानिक चिकित्सा, मनोवैज्ञानिक और समाज शास्त्रीय अध्ययनों से एकत्र किया गया है और यह सभी एक बात की ओर स्पष्ट रूप से इशारा करते हैं। सभी तेईस चीज़ें समान नहीं हैं। पुरुष और महिलाएँ अलग अलग हैं। बीसवीं शताब्दी के अधिकांश समय में उन मतभेदों का सामाजिक अनुकूलन द्वारा दूर तक किया गया था। अर्थात हम जो भी हैं, अपने माता पिता और शिक्षकों के दृष्टिकोण के कारण हैं, जो बदले में उनके समाज के दृष्टिकोण को प्रतिबिंबित करता है। बच्चियों की गुलाबी कपड़े पहनाए गए और खोलने के लिए गुड़िया दी गई। छोटे लड़कों को नीले कपड़े पहनाए गए और उन्हें खिलौना, सैनिक और फुटबॉल जर्सियाँ दी गई। युवा लड़कियों को गले लगाया गया और छुआ गया, जबकि लड़कियों, लड़कों की पीठ थपथपाई गई और उन्हें रोने ना देने के लिए कहा गया। कुछ समय पहले तक यह माना जाता था कि जब कोई बच्चा होता है, उसका दिमाग एक साफ स्लेट की तरह पैदा हुआ था, जिस पर उसके शिक्षक उसकी पसंद और प्राथमिकताएँ लिख सकते थे। हालाँकि अब उपलब्ध जैविक साक्ष्य इस बात की कुछ अलग तस्वीर दिखाते हैं कि हम ऐसा क्यों सोचते हैं। ये स्पष्ट रूप से दर्शाता है कि यह हमारे हॉर्मोन्स और मस्तिष्क की वायरिंग है जो हमारे दृष्टिकोण, प्राथमिकताओं और व्यवहार के लिए काफ़ी हद तक जिम्मेदार हैं।
इसका मतलब यह है कि अगर लड़के और लड़कियाँ एक निर्जन द्वीप पर बड़े होते हैं और उनका मार्गदर्शन करने के लिए कोई संगठित समाज या माता पिता नहीं है तो लड़कियाँ अभी भी गले लगाएँगी, छुएँगी, दोस्त बनाएँगी और गुड़ियों के साथ खेलेंगी, जबकि लड़के मानसिक और शारीरिक रूप से एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करेंगे और समूह बनाएँगे। एक स्पष्ट पदानुक्रम के साथ गर्भ में हमारे मस्तिष्क की वायरिंग और हार्मोन का प्रभाव यह निर्धारित करेगा कि हम कैसे सोचते हैं और व्यवहार करते हैं। जैसा कि आप देखेंगे, जिस तरह से हमारे मस्तिष्क तार तार होते हैं और हमारे शरीर के माध्यम से स्पंदित होने वाले हार्मोन दो कारक हैं जो काफ़ी हद तक हमारे जन्म से बहुत पहले ही तय करते हैं कि हम कैसे सोचेंगे और व्यवहार करेंगे। हमारी प्रवृत्ति बस हमारे जीन हैं जो यह निर्धारित करते हैं कि हमारा शरीर दी गई प्रतिस्पर्धा को कैसे व्यवहार करेगा। 24 क्या यह सब एक पुरुष साजिश है? 1960 के दशक से कई दबाव समूहों ने हमें अपने जैविक विरासत को त्यागने के लिए मनाने की कोशिश की है। उनका दावा है कि सरकारों, धर्मों और शिक्षा प्रणालियों ने अच्छी महिलाओं को दबाए रखने के लिए मिलीभगत करके महिलाओं को दबाने के पुरुषों की साजिश के अलावा और कुछ नहीं किया है। महिलाओं को गर्भवती रखना उन्हें और भी अधिक नियंत्रित करने का एक तरीका था। निश्चित रूप से, ऐतिहासिक रूप से ऐसा ही प्रतीत होता है, लेकिन सवाल पूछा जाना चाहिए, यदि महिलाएँ और पुरुष समान हैं, जैसा कि ये समूह दावा करते हैं, तो पुरुषों ने दुनिया पर इतना पूर्ण प्रभुत्व कैसे हासिल किया होगा? मस्तिष्क कैसे काम करता है? इसका अध्ययन अब हमें कई उत्तर देता है। हम एक जैसे नहीं हैं। पुरुषों और महिलाओं को अपनी पूरी क्षमता का उपयोग करने के अवसरों के मामले में समान होना चाहिए, लेकिन वे निश्चित रूप से अपनी जन्मजात क्षमताओं में समान नहीं हैं। क्या पुरुष और महिलाएँ समान हैं? यह एक राजनीतिक या नैतिक प्रश्न है, लेकिन क्या वे समान हैं? यह एक वैज्ञानिक प्रश्न है। पुरुषों और महिलाओं की समानता एक राजनीतिक या नैतिक मुद्दा है।
मुख्य अंतर वैज्ञानिक है। जो लोग इस विचार का विरोध करते हैं कि हमारा जीव विज्ञान हमारे व्यवहार को प्रभावित करता है, वे अक्सर अच्छे इरादों से ऐसा करते हैं। वे लिंगवाद का विरोध करते हैं, लेकिन वे समान और समान के बीच अंतर को लेकर भ्रमित हैं, जो दो पूरी तरीके से अलग मुद्दे हैं। इस पुस्तक में आप देखेंगे कि विज्ञान कैसे पुष्टि करता है कि पुरुष और महिला शारीरिक और मानसिक रूप से बहुत भिन्न होते हैं, वे एक जैसे नहीं हैं। हमने प्रमुख जीवाश्म विज्ञानियों, नृवंश विज्ञानियों, मनोवैज्ञानिकों, जीव विज्ञानियों और 25 न्यूरोवैज्ञानिकों के शोध की जांच की है। महिलाओं और पुरुषों के बीच मस्तिष्क संबंधी मतभेद अब सभी अटकलों, पूर्वाग्रहों या उचित संदेह से परे स्पष्ट है। इस पुस्तक में चर्चा किए गए पुरुषों और महिलाओं के बीच मतभेदों को तौलते समय कुछ लोग कह सकते हैं, नहीं, ये मेरे जैसा नहीं है, मैं ऐसा नहीं करता। खैर, शायद वे ऐसा नहीं करते। लेकिन हम यहाँ औसत पुरुषों और महिलाओं के साथ काम कर रहे हैं, यानी कि ज़्यादातर पुरुष और महिलाएं ज़्यादातर समय, ज़्यादातर स्थितियों में और अतीत के अधिकांश समय में कैसे व्यवहार करते हैं। औसत का मतलब है कि यदि आप लोगों से भरे कमरे में आप देखेंगे कि पुरुष महिलाओं की तुलना में बड़े और लंबे हैं, वास्तव में सात प्रतिशत लंबे और महिलाओं की तुलना में बड़े और लंबे हैं। Guinness book of world record 2001 में सबसे बड़े और लंबे लोग लगभग हमेशा पुरुष ही रहे हैं। रिकॉर्ड पर सबसे लंबे इंसान एल्टन, इलिनॉइस के रॉबर्ट वाल्डो थे, जिनकी जून 1940 में लंबाई 8 फुट और 11.1 इंच थी। वर्ष 2000 में सबसे लंबे व्यक्ति ट्यूनीशिया के रौदने चौरबीब थे, जिनकी लंबाई 7 फुट 9 इंच थी। इतिहास की किताबें बिग जॉन्स और लिटिल सुजीत से भरी हुई हैं। यह सेक्सिस्ट नहीं है, यह तथ्य है। यह पुस्तक को पढ़ते हुए हम जहां खड़े हैं।
अहंकारी या क्रोधित महसूस इससे कुछ लोग कर सकते हैं। ऐसा इसलिए है क्योंकि अधिक या कम हद तक वे आदर्शवादी दर्शन के शिकार हैं, जो दावा करते हैं कि महिला और पुरुष एक समान हैं। तो आइए इस पर अपनी स्थिति स्पष्ट करें। हम लेखक दोनों लिंगों के साथ आपके संबंधों को विकसित करने और बेहतर बनाने में आपकी मदद करने के लिए यह पुस्तक लिख रहे हैं। हमारा मानना है कि पुरुषों और महिलाओं को अपने द्वारा चुने गए किसी भी क्षेत्र में करियर बनाने का समान अवसर मिलना चाहिए और समान रूप से योग्य लोगों को समान प्रयास के लिए समान मुआवजा मिलना चाहिए। अंतर समानता के विपरीत नहीं है। समानता का अर्थ है उन चीज़ों को चुनने के लिए स्वतंत्र होना जो हम करना चाहते हैं, और अंतर का मतलब है कि पुरुष या महिला के रूप में हम वही चीज़ें नहीं करना चाहते हैं। हम आमतौर पर एक ही सूची से अलग-अलग चीज़ें चुनते हैं। हमारा उद्देश्य पुरुष और महिला संबंधों का निष्पक्ष रूप से देखना इसमें शामिल है, अर्थ और निहितार्थों की व्याख्या करना और एक खुशहाल और अधिक संतुष्टदायक जीवन शैली के लिए तकनीकों और रणनीतियों को विकसित करना है। हम केवल अनुमानों, राजनीतिक रूप से सही घिसी-पिटी बातों या वैज्ञानिक बकवास का सहारा नहीं लेंगे। यदि कोई चीज़ बतख की तरह दिखती है, बतख की तरह बोलती है, बतख की तरह चलती है और यह साबित करने के लिए एक पर्याप्त सबूत है कि वे बतख है, तो फिर हम इसे वही कहेंगे। यहाँ प्रस्तुत साक्ष्यों से पता चलता है कि लिंगों में आंतरिक रूप से अलग-अलग तरीकों से व्यवहार करने की प्रवृत्ति होती है। हम यह सुझाव नहीं दे रहे हैं कि या तो सेक्स व्यवहार के लिए बाध्य है या किसी विशेष तरीके से व्यवहार करना चाहिए। प्रकृति बनाम पोषण तर्क मेलिसा ने जुड़वां बच्चों को जन्म दिया, एक लड़की और एक लड़का। जैस्मिन वह गुलाबी कंबल में लिपटी हुई थी और एडम नीले रंग के कंबल में। रिश्तेदार जैस्मिन के लिए उपहार के रूप में नरम मुलायम खिलौने और एडम के लिए एक खिलौना फुटबॉल और एक छोटी फुटबॉल जर्सी लाए।
हर कोई जैस्मिन से धीरे धीरे बात करता था, उसे बताता था कि वह सुंदर और खूबसूरत है, लेकिन आमतौर पर केवल महिला रिश्तेदार ही उसे उठाती थी और गले लगाती थी। जब पुरुष रिश्तेदार आए तो उन्होंने ज़्यादातर एडम पर ध्यान केंद्रित किया, काफ़ी ज़ोर से बात की, उसके पेट को थपथपाया, उसे ऊपर नीचे उछाला और एक फुटबॉल खिलाड़ी के रूप में भविष्य का प्रस्ताव दिया। इस तरह के परिदृश्य से हर कोई परिचित होगा। हालाँकि यह सवाल उठाता है कि क्या यह वयस्क व्यवहार हमारे जीव विज्ञान के कारण होते हैं या यह सीखा हुआ व्यवहार है जो पीढ़ी दर पीढ़ी कायम रहता है। क्या यह प्रकृति या पालन पोषण है? बीसवीं शताब्दी के अधिकांश समय में मनोवैज्ञानिकों और समाजशास्त्रियों का मानना था कि हमारा अधिकांश व्यवहार और प्राथमिकताएँ हमारी सामाजिक कंडीशनिंग और हमारे पर्यावरण से सीखी गई थी। हालाँकि हम जानते हैं कि पालन पोषण करना एक सीखी हुई घटना है। गोद लेने वाली माताएँ, चाहे वे इंसान हो या बंदर, आमतौर पर अपने शिशुओं के पालन पोषण को शानदार काम करती हैं। दूसरी ओर वैज्ञानिक ने तर्क दिया है कि जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान और हार्मोन काफ़ी हद तक जिम्मेदार हैं। 1990 के बाद से इस वैज्ञानिक दृष्टिकोण का समर्थन करने के लिए कि भारी सबूत मौजूद हैं कि हम अपने मस्तिष्क के अधिकांश सॉफ्टवेयर के साथ पहले से ही पैदा हुए हैं। यह तथ्य कि पुरुष आमतौर पर शिकारी होते थे और महिलाएँ पालन पोषण करने वाली, आज भी हमारे व्यवहार, विश्वासों और प्राथमिकताओं को निर्धारित करती है। हार्वर्ड यूनिवर्सिटी के एक प्रमुख अध्ययन से पता चला है कि हम न केवल लड़के और लड़कियों के प्रति अलग अलग व्यवहार करते हैं, बल्कि हम अलग अलग शब्दों का भी इस्तेमाल करते हैं। बच्चियों से हम धीरे धीरे से कहते हैं, तुम बहुत प्यारी हो, तुम थोड़ी प्यारी हो, तुम तक खूबसूरत छोटी लड़की हो।
और नन्हे लड़कों से हम अपनी आवाज़ उठाते हैं और कहते हैं, अरे बड़े बच्चे, और वाह, तुम बहुत मज़बूत हो। फिर भी लड़कियों को बार्बी डॉल और लड़कों को एक्शन मैन देखने से व्यवहार उनका वैसा नहीं बनता है, यह बस इसे और बढ़ा देता है। इसी तरह हार्वर्ड अध्ययन में पाया गया था कि वयस्कों को शिशु लड़कियों और लड़कों के प्रति विशिष्ट व्यवहार केवल उन मतभेदों को बढ़ाता है जो पहले से मौजूद हैं। जब आप किसी बतख को तालाब में डालते हैं तो वह तैरने लगती है। सतह को नीचे देखें और आप देखेंगे कि बतख के पैरों में जाल है। यदि आप इसके मस्तिष्क का विश्लेषण करें तो आप पाएँगे कि यह पहले से मौजूद तैराकी मॉड्यूल के साथ विकसित हुआ है। तालाब वही है जहाँ उस समय बतख होती है और यह उसके व्यवहार का कारण नहीं है। शोध से पता चलता है कि हम सामाजिक रूढ़िवादिता के शिकार होने की तुलना में अपने जीव विज्ञान के एक उत्पाद हैं। हम अलग हैं क्योंकि हमारा मस्तिष्क अलग तरीके से जुड़ा हुआ है। इसके कारण हम दुनिया को अलग अलग तरीकों से देखते हैं और अलग अलग मूल्य और प्राथमिकताएँ रखते हैं। बेहतर या बदतर नहीं, अलग। आपकी मानव गाइडबुक यह पुस्तक किसी विदेशी संस्कृति या देश की यात्रा के लिए एक गाइडबुक की तरह है। इसमें स्थानीय बोली और वाक्यांश, शारीरिक भाषा के संकेत और यह अंतर्दृष्टि शामिल है कि निवासी ऐसे क्यों हैं। अधिकांश पर्यटक स्थानीय शोध किए बिना विदेशी देशों की यात्रा करते हैं और भयभीत या आलोचनात्मक हो जाते हैं, क्योंकि स्थानीय लोग अंग्रेज़ी नहीं बोलते हैं या बर्गर और चिप्स नहीं पकाते हैं। लेकिन किसी और अन्य संस्कृति के अनुभव का आनंद लेने और उससे लाभ उठाने के लिए आपको पहले इसके इतिहास और विकास को समझना होगा। फिर आपको बुनियादी वाक्यांश सीखने और प्रत्यक्ष अनुभव और उस संस्कृति को गहरी सराहना के लिए उनकी जीवन शैली का नमूना लेने की ज़रूरत है। इस तरह आप एक पर्यटक की तरह नहीं दिखोगे, बोलेंगे नहीं और व्यवहार भी उसकी तरह नहीं करेंगे। उस तरह का व्यक्ति जिसे घर पर रहने और अन्य देशों के बारे में सोचने से भी उतना ही लाभ होता है।
यह पुस्तक आपको बताएगी कि विपरीत लिंग के ज्ञान का आनंद कैसे उठाया जाए और उससे कैसे लाभ उठाया जाए, लेकिन पहले आपको उनके इतिहास और विकास को समझना होगा। विंडसर कैसल की यात्रा पर एक अमेरिकी पर्यटक को यह कहते हुए सुना गया, यह एक अद्भुत महल है, लेकिन उन्होंने इसे हवाई अड्डे के इतने करीब क्यों बनाया? यह पुस्तक तथ्यों और वास्तविकता से संबंधित है। यह वास्तविक लोगों, प्रमाणिक शोध, वास्तविक घटनाओं और रिकॉर्ड की गई बातचीत के बारे में है और आपको मस्तिष्क समारोह पर शोध करने में डेंड्राइट्स, कॉर्पस कैलोसम, न्यूरोपेमाइड, चुंबकीय अनुनाद इमेजिंग और सेरोटोनिन के बारे में चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमने किया, लेकिन अब हम इसे पढ़ने में आसान बनाने के लिए हर चीज़ को यथासंभव सरल रख रहे हैं। हम बड़े पैमाने पर समाजशास्त्र नामक अपेक्षाकृत हाल के विज्ञान से निपटते हैं। यह अध्ययन का व्यवहार की हमारे जीन और हमारे विकास द्वारा कैसे समझाया जाता है। आप अवधारणाओं, तकनीकों और रणनीतियों का एक शक्तिशाली सेट खोजेंगे जो वैज्ञानिक रूप से प्रमाणित है और अधिकांश भाग के लिए स्पष्ट या सामान्य ज्ञान प्रतीत होते हैं। हमने उन सभी तकनीकों, प्रथाओं या विचारों को किनारे कर दिया है जो विज्ञान पर आधारित या प्रमाणित नहीं है। हम यहाँ आधुनिक नग्न वानर से निपट रहे हैं, वह वानर जो मेगा कंप्यूटर से दुनिया को नियंत्रित करता है और मंगल ग्रह पर उतर सकता है, जिसका अभी भी सीधे तौर पर एक मछली से पता लगाया जा सकता है। हमें एक प्रजाति के रूप में विकसित करने में लाखों वर्ष लग गए, फिर भी आज हम एक तकनीकी, राजनीतिक रूप से सही दुनिया में धकेल दिए गए हैं, जो हमारे जीव विज्ञान के लिए बहुत कम या कोई अनुमति नहीं देता है। हम एक ऐसे परिष्कृत समाज के रूप में विकसित होने में लगभग 100 मिलियन वर्ष लग गए जो मनुष्य को चंद्रमा पर ले जा सके, लेकिन वहाँ पहुँचने पर भी उसे अपने आदिम पूर्वजों की तरह शौचालय जाना पड़ता था। मनुष्य एक संस्कृति से दूसरी संस्कृति में थोड़े अलग दिख सकते हैं, लेकिन हमारी जैविक ज़रूरतें और आग्रह एक समान हैं।
हम प्रदर्शित करेंगे कि कैसे हमारे विभिन्न व्यवहार संबंधी लक्षण पीढ़ी दर पीढ़ी विरासत में मिलते हैं, यहाँ हस्तांतरित होते हैं और जैसा कि आप देखेंगे, व्यवहारिक रूप से कोई सांस्कृतिक अंतर नहीं है। आइए अब संक्षेप में देखें कि हमारा मस्तिष्क कैसे विकसित हुआ, हमें यह रास्ता कैसे मिला। एक समय की बात है, बहुत समय पहले पुरुष और महिलाएँ एक साथ खुशी से रहते थे और सद्भाव से काम करते थे। वह आदमी अपनी महिला और उनके बच्चों के लिए भोजन वापस लाने के लिए एक शिकारी के रूप में अपना जान जोखिम में डालने के लिए हर दिन एक शत्रुतापूर्ण और खतरनाक दुनिया में जाता था और वह जंगली जानवरों या दुश्मनों से उनकी रक्षा करता था। उसने लंबी दूरी की नौवहन कौशल विकसित की तरह ताकि वह भोजन का पता लगा सके और उसे घर ला सके और उत्कृष्ट निशानेबाजी कौशल विकसित किया ताकि वह एक चलते हुए लक्ष्य को मार सके। उनकी नौकरी का विवरण सीधा था और कुछ नहीं। उसके लिए रिश्तों का विश्लेषण करना भी कभी कोई आवश्यकता नहीं थी और उसे कचरा बाहर या लंगोट बदलने की मदद की उम्मीद नहीं की गई थी। महिला की भूमिका भी उतनी ही स्पष्ट थी। बच्चों को जन्म देने वाली महिला के रूप में नियुक्त किए जाने की यह निर्देशित हुआ कि वह कैसे विकसित होगी और कैसे उसके कौशल उस भूमिका को पूरा करने के लिए विशिष्ट बनेंगे। उसे खतरे के संकेतों के लिए अपने आसपास के परिवेश की निगरानी करने में सक्षम होने की आवश्यकता थी। उसके पास उत्कृष्ट लघु नेविगेशन कौशल होना चाहिए, अपना रास्ता खोजने के लिए स्थलों का उपयोग करना चाहिए और बच्चों और वयस्कों के व्यवहार और उपस्थिति में छोटे बदलावों को महसूस करने की उच्च क्षमता वाली क्षमता होनी चाहिए। चीज़ें सरल थी। वह लंच चेंजर था, वह घोंसला रक्षक थी।
उसका दिन अपने बच्चों को देखभाल करने, फल सब्जियों और मेवे इकट्ठा करने और समूह की अन्य महिलाओं के बातचीत करने में व्यतीत होता। उसे प्रमुख खाद्य आपूर्ति या दुश्मन से लड़ने की चिंता नहीं करनी पड़ती थी और उसकी सफलता पारिवारिक जीवन को बनाए रखने की उसकी क्षमता से मापी जाती थी। उसका आत्मसम्मान उस व्यक्ति द्वारा उसके घर निर्माण और पालन पोषण कौशल की सराहना से आया। बच्चों को जन्म देने की उनकी क्षमता को जादुई, यहाँ तक कि पवित्र भी माना जाता था, क्योंकि जीवन देने का रहस्य केवल उन्हीं के पास था। उससे कभी भी जानवरों का शिकार करने, दुश्मनों से लड़ने या प्रकाश बल्ब बदलने की उम्मीद नहीं की गई थी। जीवित रहना कठिन था, लेकिन रिश्ता आसान था और सैकड़ों, हज़ारों वर्षों से ऐसा ही था। प्रत्येक दिन के अंत में शिकारी अपनी हत्या के साथ वापस लौट आते थे। हत्या को समान रूप से विभाजित किया गया था और सभी लोग सामुदायिक गुफा में एक साथ भोजन करेंगे। प्रत्येक शिकारी अपनी हत्या का कुछ हिस्सा महिलाओं के साथ उसके फल और सब्जियों के बदले में बदलता था। भोजन के बाद पुरुष आग के चारों ओर बैठते थे, उसे देखते थे, खेल खेलते थे, कहानियाँ सुनाते थे या चुटकुले साझा करते थे। यह अपने रिमोट कंट्रोल से टीवी चैनल देखने या अखबार में डूबे रहने का प्रागैतिहासिक मनुष्य का संस्करण था। वे अपने शिकार प्रयासों से थक गए थे और अगले दिन फिर से शिकार शुरू करने के लिए स्वस्थ हो रहे थे। महिलाएँ बच्चों की देखभाल करना जारी रखेंगी और यह सुनिश्चित करेंगी कि पुरुषों को पर्याप्त भोजन और आराम मिले। प्रत्येक ने दूसरे के प्रयासों की सराहना की है। पुरुषों की आलसी नहीं माना जाता था और महिलाओं को उनकी उत्पीड़ित दासी के रूप में नहीं देखा जाता था। ये सरल अनुष्ठान और व्यवहार अभी भी बोर्नियो, अफ्रीका और इंडोनेशिया के कुछ हिस्सों और कुछ आदिवासी ऑस्ट्रेलियाई, न्यूजीलैंड, माओरी और कनाडा और ग्रीनलैंड के इनुइट में प्राचीन सभ्यताओं के बीच मौजूद हैं।
इन संस्कृतियों में प्रत्येक व्यक्ति अपनी भूमिका जानता और समझता है। पुरुष महिलाओं की सराहना करते हैं और महिलाएँ पुरुषों की सराहना करती हैं। प्रत्येक व्यक्ति दूसरे को परिवार के अस्तित्व और कल्याण में विशिष्ट योगदान देने वाले के रूप में देखता है। लेकिन आधुनिक सभ्य देशों में रहने वाले पुरुषों और महिलाओं के लिए इन पुराने नियमों को हटा दिया गया है और उनके स्थान पर अराजकता, भ्रम और नाखुशी छोड़ दी गई है। हमने ऐसी उम्मीद नहीं की थी कि परिवार इकाई अब अपने अस्तित्व के लिए केवल पुरुषों पर निर्भर नहीं है और महिलाओं से अब पालन पोषणकर्ता और गृह निर्माता के रूप में घर पर रहने की उम्मीद नहीं की जाती है। हमारी प्रजाति के इतिहास में पहली बार अधिकांश पुरुष और महिलाएँ अपनी नौकरी के विवरण को लेकर भ्रमित हैं। आप इस पुस्तक के पाठक इंसानों की पहली पीढ़ी हैं, जिसे ऐसी परिस्थितियों का सामना करना पड़ा है जिनका सामना आपके पूर्वजों या माताओं को कभी नहीं करना पड़ा। पहली बार हम अपने साथी की ओर देख रहे हैं। यह प्यार, जुनून और व्यक्तिगत संतुष्टि के लिए है, क्योंकि बुनियादी अस्तित्व अब महत्वपूर्ण नहीं है। हमारी आधुनिक सामाजिक संरचना आमतौर पर सामाजिक सुरक्षा, राष्ट्रीय स्वास्थ्य, उपभोक्ता संरक्षण कानूनों और विभिन्न सरकारी संस्थानों के माध्यम से निर्वाह की बुनियादी स्तर प्रदान करती है। तो नए नियम क्या हैं और आप उन्हें कहाँ से सीखते हैं? यह पुस्तक कुछ उत्तर प्रदान करने का प्रयास करती है। माँ और पिताजी मदद क्यों नहीं कर सकते? यदि आपका जन्म 1960 से पहले हुआ था तो आप अपने माता-पिता को पुरुष और महिला के जीवित रहने के प्राचीन नियमों के आधार पर एक दूसरे के प्रति व्यवहार करते हुए देखकर बड़े हुए हैं। आपके माता-पिता उस व्यवहार को दोहरा रहे थे जो उन्होंने अपने माता-पिता से सीखा था, जो बदले में अपने माता-पिता की नकल कर रहे थे, जो अपने माता-पिता की नकल करते थे।
और यह प्राचीन गुफाओं के लोगों के पास उनकी स्पष्ट रूप से परिभाषित भूमिकाओं में जाता है। अब नियम पूरी तरीके से बदल गए हैं और आपके माता-पिता नहीं जानते कि कैसे मदद करें। नवविवाहितों के लिए तलाक की दर अब से बदल गए हैं और आपके माता-पिता नहीं जानते कि इसमें हम कैसे मदद करें। लगभग 50 प्रतिशत और वास्तविक और 33 समलैंगिक संबंधों को ध्यान में रखते हुए जोड़ों के लिए वास्तविक ब्रेकअप दर 70 प्रतिशत से अधिक होने की संभावना है। 21वीं सदी में कैसे खुश रहें और भावनात्मक रूप से बरकरार कैसे रहें, यह जानने के लिए हम नियमों का एक नया सेट सीखने की ज़रूरत है। हम अभी भी सिर्फ एक और जानवर हैं। अधिकांश लोगों को खुद को सिर्फ एक और जानवर के रूप में सोचने में कठिनाई होती है। वे इस तथ्य का सामना करने से इनकार करते हैं कि उनके शरीर में जो कुछ भी पाया जा सकता है, उसका 96 प्रतिशत सुअर या घोड़े के अंदर भी पाया जा सकता है, या हमारा डीएनए गोरिल्ला के समान पचानवे प्रतिशत और गोरिल्ला के समान पचानवे प्रतिशत है और एक चिंपैंजी के अनुसार 98.4 परसेंट। एकमात्र चीज़ जो हमें अन्य जानवरों से अलग बनाती है, वह है हमारी सोचने और आगे की योजनाएँ बनाने की क्षमता। अन्य जानवर केवल अपने मस्तिष्क की आनुवंशिक वायरिंग और व्यवहार की पुनरावृत्ति के आधार पर स्थितियों पर प्रतिक्रिया कर सकते हैं। वे सोच नहीं सकते, वे केवल प्रतिक्रिया कर सकते हैं। अधिकांश लोग स्वीकार करते हैं और स्वीकार यह करते हैं कि जानवरों में वृत्ति होती है जो काफ़ी हद तक उनके व्यवहार को निर्धारित करती है। यह सहज व्यवहार देखना आसान है। पक्षी गाते हैं, मेंढक टर-टर करते हैं, नर कुत्ते अपने पैर हिलाते हैं और बिल्लियाँ अपने शिकार का पीछा करती हैं, लेकिन ये बौद्धिक व्यवहार नहीं है। इसलिए कई लोगों को इस व्यवहार और अपने व्यवहार के बीच संबंध बनाने में कठिनाई होती है। वे इस तथ्य को भी नज़रअंदाज कर देते हैं कि उनका अपना पहला व्यवहार सहज था।
रोना और अंगूठा चूसना। हम अपने माता पिता से जो भी व्यवहार विरासत में मिलता है, चाहे वे सकारात्मक हो या नकारात्मक, वह हमारे बच्चों में उसी तरीके से परिचित होने की संभावना है जैसे सभी जानवरों के साथ होता है। जब हम मनुष्य के रूप में खुद को एक जानवर के रूप में स्वीकार करते हैं जिसके आवेग लाखों वर्षों के विकास में पुष्ट होते हैं, तो इससे हमारे बुनियादी आग्रहों और आवेगों को समझना आसान हो जाता है और खुद को और अधिक स्वीकार करना आसान हो जाता है और यही सच्ची खुशी का रास्ता है।